Let us start with the newspaper analysis of fourth of January 2022। And आज के जो एनालिसिस है उसको स्टार्ट करने से पहले हम लोग एक बार थर्ड जनवरी का जो कंटेंट था उसको रिवाइज़ कर थर्ड जनवरी का जो कंटेंट था पहले उसको एक बार हम लोग रिवाइज़ कर लेते हैं Previous Day का कंटेंट आगे बढ़ने से पहले। सबसे पहले हम लोगों ने रूल ऑफ लॉ इंडेक्स के बारे में बात की थी कि इंडिया ने अभी राइट now plan किया था कि कैसे हम लोग रूल ऑफ लॉ इंडेक्स में हमारी जो रैंक सेवेंटी सेवन्थ है आउट ऑफ वन फोर्टी कंट्रीज दो हज़ार बाईस में, उसको हम लोग कैसे बेहतर कर सकते हैं। I E P F investor education protection fund में क्रिप्टो करेंसीज को लेकर के इसको मतलब बेसिकली एक कैंपेन की बात की थी। यही वाली न्यूज़ ना आज दोबारा से थोड़ी सी एक्सटेंडेड है। क्रिप्टो करेंसीज क्या होता है उसमें थोड़ा सा डेटा भी है आपका कि दो हज़ार पच्चीस तक कितना हमारा हो जाएगा, तो इसको आप दोबारा भी कवर करेंगे। हायर एजुकेशन फाइनेंसिंग एजेंसी में बेसिकली इंडिया की तरफ, इंडिया नहीं, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन और केनरा बैंक ने मिलकर कहा था कि हम लोग कैसे एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस के अंदर फाइनेंसिंग को इंप्रूव कर सकते हैं, खासकर केंद्रीय विद्यालय, नवोदय विद्यालय वगैरह। प्रज्वला स्कीम को मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के द्वारा लॉन्च किया गया था कि जो हमारे विमेन एंड मार्जिनलाइज सेक्शन जो होते हैं ना, उनको हम लोग कैसे उनकी रूरल इकॉनमी को हम ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो बेसिकली इसमें जो हमारे दीनदयाल अंत्योदय योजना है एन आर एल एम का, उसके अंडर इनको इम्प्लीमेंट किया जा रहा है। कोऑपरेटिव्स को प्रमोट करने के लिए भी रिसेंटली नेक्स्ट तीन सालों के अंदर कुछ इनिशिएटिव्स लिए गए थे। एक कोऑपरेटिव सोसाइटी जिसमें बेसिकली एक्सपोर्ट्स पे काम किया जाएगा, कोऑपरेटिव यूनिवर्सिटी बनाई जाएगी एंड डेटाबेस बनाया जाएगा कोऑपरेटिव पॉलिसी के लिए। नमामि गंगे दो हज़ार चौदह में स्टार्ट हुआ था मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के द्वारा। एक national mission for clean Ganga है, उसके तहत गंगा का ऑलमोस्ट ढाई हज़ार किलोमीटर का पूरा ट्रैक है, पंद्रह सौ किलोमीटर के आसपास इसको रेजुनेट किया जा चुका है और फर्दर भी करेंगे। जो ये लंपी स्कीम, लंपी जो एल एस डी वायरस है बेसिकली जानवरों को जो हो जाता है, तो इसको लेकर के रिसेंटली आई सी ए आर ने एक वैक्सीन डेवलप की थी। एंड एक जेनेटिकली डिजीज़ है, जूनोटिक नहीं है, यानी कि जानवरों से इंसानों में नहीं आती है, बट इसका जो वायरस है ना कैप्री पॉक्सी वायरस, ये गॉट पॉक्स और शीप पॉक्स की वायरस फैमिली से मैच करता है। स्पीयर फिशिंग में जनरली हम लोगों ने बात की थी कि किस तरीके से आपको ईमेल या इंटरनेट के द्वारा आपका पर्सनल डेटा हैक किया जा सकता है, आपकी बहुत सारी प्राइवेट इन्फॉर्मेशन होती है जो इंटरनेट पर चली जाती है। Then हम लोगों ने कल बात की थी कि थर्ड जनवरी दो हज़ार तेईस को हम लोग international mind and body wellness day celebrate करते हैं। एंड एक ये एब्रीवेशन था वेल का, work life harmony, expect enable excellence, live your purpose और लव not fear. Then हम लोगों ने देखा था कि आयुर्वेदा जो है ये वर्ल्ड की ओल्डेस्ट हीलिंग साइंस है, इसका ओरिजिन वैदिक कल्चर से होता है। फिर उसके बाद जो ट्रेडिशनल चाइनीज़ मेडिसिन थी उसमें एक्यूपंक्चर, हर्बल मेडिसिन वगैरह आता है, ताइची वगैरह आता है। ये काफ़ी लेट आया था थ्री थाउजेंड से टू थाउजेंड बी सी तक। Then सेवनटीन नाइन्टीज़ के आसपास हमारा होम्योपैथी भी आया था। मैं हल्का सा रिवाइज़ करा रहा हूँ, मैं बहुत डिटेल में नहीं लेके जाता रिवीजन में, जैसे जस्ट कि आपको कुछ क्लिक कर जाए। तो कल बहुत मेजर एक जजमेंट आया था कि टू थाउजेंड सिक्सटीन का जो डिमोनेटाइजेशन था उसको सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि वो ठीक था, चार जजेस ने कहा वो ठीक था, एक ने कहा वो ठीक नहीं था। और एक्चुअल में जो दोनों का जो आपस में कॉन्फ्लिक्ट था ना फोर इस टू वन का, तो जस्टिस बी वी नागरत्ना जी थी, उन्होंने ये कहा था कि सारी चीज़ें ठीक हैं, इसमें प्रॉब्लम जो आई थी ना वो थी कि लेजिस्लेटिव प्रोसेस से भी तो कर सकते थे ना, आप लोगों ने एग्जीक्यूटिव किया था। तो ये जो पूरा था ना जजमेंट डिमोनेटाइजेशन का, इसमें छः महीने की कंसल्टेशन की गई थी बेसिकली सेंटर के द्वारा और आरबीआई के द्वारा। मैं थोड़ा सा इसको एक्सप्लेन कर देता हूँ हल्का सा। सेंटर और आरबीआई ने की थी एंड इसके अलावा बेसिकली ना जजमेंट में सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि देखो ऑब्जेक्टिव जो था ना इसका ब्लैक मनी का वगैरह का वगैरह, वो ऑब्जेक्टिव अचीव हुआ हो ना हुआ उससे हमको सुप्रीम कोर्ट को कोई मतलब नहीं है। वो आपका एग्जीक्यूटिव चीज़ होती है, उसके लिए आप पार्लियामेंट में डिस्कशन करो। हमारा काम था कि जो डिसीजन मेकिंग थी ना, देखो कीवर्ड बहुत पावरफुल है, ऑब्जेक्टिव अचीव ना होना और डिसीजन मेकिंग जो थी, हमें उस चीज़ को चेक करना है। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि as per the R B I act के अकॉर्डिंगली आप लोगों ने कंसल्टेशन किया था आरबीआई के साथ में छः महीने तक और ये बिल्कुल जस्टिफाइड है, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। एंड उन फिफ्टी टू डेज़ के आसपास दिए गए थे, फिफ्टी टू डेज़ दिए गए थे सिटीजन्स को वो सारा पैसा डिपॉजिट करने के लिए। तो there are multiple technical terms आता रहेगा Editorial में, कवर करते रहेंगे। फिर मैंने आप लोगों को बताया था कि दलित्स को लेकर के रिसेंटली तमिलनाडु में एक टेंपल में उनकी एंट्री स्टार्ट की गई थी और ये इस मंदिर में दो सौ सालों के बाद ऐसा किया गया है। देखो दलित्स जो होते हैं ना हमारे एससी में आते हैं, शेड्यूल्ड कास्ट में, तो बहुत सारे डेप्रीवेशन फेल फेस करना पड़ता है एंड बहुत सारे हमारे फंडामेंटल आर्टिकल्स हैं। एंड अगर हम लोग देखते हैं तो आई थिंक मुझे बहुत ढंग से याद नहीं आ रहा है, बट डी पी एस पी में दो हैं, आर्टिकल थर्टी सिक्स है या थर्टी एट है और फोर्टी सिक्स या फिर फोर्टी एट में से एक है। तो कॉन्स्टिट्यूशनल सेफ गार्ड्स होते हैं। बाकी आपका आर्टिकल फिफ्टीन है, आर्टिकल सिक्सटीन भी है एंड नाइनटीन तो नहीं है, मतलब ऐसे बहुत सारे आर्टिकल्स हैं फंडामेंटल राइट्स के जहाँ पर दलित्स के बारे में, शेड्यूल्ड कास्ट के बारे में बात की जाती है। देन कल हम लोगों ने कहा था कि कर्नाटका हाई कोर्ट ने बोला था कि जो एक्स सर्विस मैन है उनकी उसमें ही वर्ड की जगह आप उनको जेंडर न्यूट्रल कर दो। फिर मैंने आपको साथ में ये भी बताया था कि हमारा जो ये रिसेंटली आया था ना draft digital data personal personal data protection का जो ड्राफ्ट आया था, उसमें फॉर द फर्स्ट टाइम हर की और ज, मतलब ही और हर हिम की जगह हर और शी का इस्तेमाल किया गया था। तो इससे पहले ही कभी भी किसी लेजिस्लेशन किसी कानून में नहीं किया गया था। देन हम लोगों ने हिंदू टेम्पल्स का थोड़ा सा केस देखा था। एक एडवोकेट हैं अक्षय जी, उनके उन्होंने कुछ बताया था कि इसमें मैंने आप लोगों को बताया था कि शिरूर मट्टूर जजमेंट के बारे में थोड़ा सा ध्यान रखना, सुप्रीम कोर्ट ने काफ़ी कुछ वॉयलेट किया था। एंड दोनों साइड बताई गई थी कि फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट के बाद जब हमारा सेकुलरिज्म का चीज़ें एक तरीके से कॉन्स्टिट्यूशनल हो चुकी थी, कैसे उसका नरेशन आगे बनता है एंड तमिलनाडु के अंदर किस तरीके से टेम्पल्स का जो पूरा पैसा आता है उसका कितना बनता है, मतलब उनका रेवेन्यू कितना होना चाहिए कितना नहीं है, कैसे गवर्नमेंट कंट्रोल करती है प्रीस्ट वगैरह को, वर्शिप के प्रोसेस को। फिर हम लोगों ने देखा था बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ की जो असम का डिलिमिटेशन था उसमें जो हमारा इलेक्शन कमीशन उन्होंने दो हज़ार एक के सेंसस को इस्तेमाल किया था, लेकिन रिसेंटली जब जम्मू कश्मीर का हुआ था वहाँ दो हज़ार ग्यारह के सेंसस को किया था एंड उसको होल्ड पे क्यों रखा गया था उसका भी हम लोगों ने रीज़न देखा था।
फिर हम लोगों ने देखा था इंडिया की जो बैड लोन्स की प्रॉब्लम थी एनपीए की, उसका क्या सीन चल रहा था। तो गवर्नमेंट ने रिसेंटली बताया था कि जो बैड लोन्स वगैरह थे ना, उसमें 10 लाख करोड़ के आसपास का टोटल था, वो राइट ऑफ कर दिया गया बैंक्स के द्वारा। उसमें से 1.32 लाख करोड़ के आसपास हम लोग रिकवर कर पाए, जो कि ऑलमोस्ट 13% बनता है उसका। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट था। देन हम लोगों ने एथिक्स का क्वेश्चन किया था 2, और 2 के दो पार्ट थे। पहला पार्ट, अ, 3 पेजेस का था, ये कवर किया था। फिर सेकंड पार्ट में हम लोगों ने दो नई इनके बारे में बात की थी। आज हम लोग इसका, इसी का एथिक्स का थर्ड क्वेश्चन कवर करेंगे। अच्छा, आज मैं एक इंपॉर्टेंट बात बता देता हूँ, चलो फिर एथिक्स का जब सॉल्व करेंगे तभी बताऊँगा। एक छोटा सा टॉपिक है हमारे पास यहाँ पे, high court directs CAT to dispose of Rajesh Das application. अब इसमें ना एक्चुअल में न्यूज़ में क्या है उसमें आपको जाने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि कोई केस है, उस केस में किसने किसको क्या पकड़ाया, क्या दिया, कौन से डॉक्यूमेंट थे फलाना, उसमें नहीं जाना। हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है कैट क्या चीज़ होती है यहाँ पर। अब कैट को लेकर के रिसेंटली नेटफ्लिक्स पर एक वो भी आई है वेब सीरीज़, पर उस कैट की बात नहीं कर रहे हैं। हमारे यहाँ पर जो कैट है ये है हमारा Central Administrative Tribunal. तो हम इसके बारे में जान लेते हैं क्योंकि 2009 में एक क्वेश्चन आ चुका है कैट पर। तो आप ये मत सोचिएगा कि 2009 में अगर आया था तो अब तो आने के चांसेस नहीं है इसके, it can repeat also itself. तो 2009 में क्या क्वेश्चन आया था, Central Administrative Tribunal was setup during the prime ministership of Lal Bahadur Shastri. आप देखोगे किस प्राइम मिनिस्टर के टाइम पर कौन सी बॉडी सेटअप की गई थी ना, उसका कनेक्शन डायरेक्टली होता है कि कौन से ईयर में ये सेटअप किए गए थे। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि कौन से प्राइम मिनिस्टर कौन से ईयर में थे, बिकॉज लोकसभा को लेकर भी ऐसे कुछ क्वेश्चंस पहले आ चुके हैं। ये तो यूपीएससी इंटरेस्टेड है, अगर आप देखोगे ना सीडीएस के प्रीलिम्स में भी इस तरह के क्वेश्चन आते हैं। कैट के जो मेंबर्स होते हैं they are drawn both from judicial and administrative streams. तो इसका आंसर एक्चुअल में बी है, सेकंड ओनली, बिकॉज अगर हम लोग देखते हैं अब इस पूरे टॉपिक को समझने की कोशिश करेंगे ना तो हमारे लिए चीज़ें बहुत आसान हो जाएंगी। अब कैट होता क्या है, अरे स्क्रीन हैंग हो गई भाई, जस्ट अ सेकेंड, कभी-कभी स्क्रीन हैंग हो जाती है भाई। Central Administrative Tribunal बोलते हैं इसको हम लोग, और ये हमारे आर्टिकल 323 ए ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से एस्टेब्लिश किया जाता है। काम क्या होता है बेसिकली, जो हमारे, अ, पब्लिक सर्विस वाले होते हैं ना, एंड खास करके जो यूनियन और बाकी अथॉरिटीज़ होती हैं, गवर्नमेंट के कंट्रोल में जो भी अथॉरिटीज़ होती हैं, उनमें जो अपॉइंटमेंट्स वगैरह होते हैं ना, उसके रिक्रूटमेंट और कंडीशन ऑफ सर्विस को लेकर के जो भी डिस्प्यूट्स और कंप्लेंट्स होती है ना, उनको हैंडल करने का काम होता है कैट का। और इसमें इसको कॉन्स्टिट्यूशनल पावर कहाँ से मिलती है, फ्रॉम द आर्टिकल 323 ए। तो पार्लियामेंट ने एक ट्रिब्यूनल्स एक्ट बनाया था 1985 में। इस एक्ट के थ्रू सेंट्रल गवर्नमेंट बनाती है एक Central Administrative Tribunal, और उसके अकॉर्डिंगली हमारा सैट भी बनता है, स्टेट एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल।
तो छोटी-छोटी इन्फॉर्मेशन है, थोड़ी आपको याद होनी चाहिए। अब देखो, CAT was set up during the prime ministership of Rajiv Gandhi in the year of 1985। Benches की बात करते हैं तो ऑल ओवर द इंडिया कैट के 19 बेंचेस हैं। ऑब्जेक्टिव एंड कंपोजिशन का ये एक स्पेशलिस्ट बॉडी है, इसमें एडमिनिस्ट्रेटिव मेंबर्स भी होते हैं और इसमें जुडिशियल मेंबर्स भी होते हैं। इन सब के पास कुछ स्पेशलाइज्ड नॉलेज होती है। चेयरमैन होते हैं वो एक रिटायर्ड जज होंगे हाई कोर्ट के, जो इसको लीड करेंगे। कुछ सिद्धांतों के ऊपर ये काम करता है। बेसिकली जो नेचुरल जस्टिस का हमारा सिद्धांत होता है कि केस को डिसाइड करना होगा as per the civil procedure code. तो Administrative Tribunal एक्ट जो हमारा 1985 में आया था राजीव गांधी जी के टाइम पर, उसका एक सेक्शन 17 है। बेसिकली इनके पास पावर होती है to exercise the same jurisdiction and authority in respect of contempts of itself. देखो हाई कोर्ट का कोई कंटेम्प्ट, कंटेम्प्ट मतलब निंदा होती है ना, तो हाई कोर्ट उसमें कुछ स्टेप्स ले सकता है। उसमें सिविल कंटेम्प्ट होता है, उसमें क्रिमिनल कंटेम्प्ट होता है, ऑलराइट। तो उसी तरीके से अगर कोई Administrative Tribunal के प्रति भी कोई कंटेम्प्ट करता है ना, निंदा करता है, तो उसमें भी इनके पास एक पावर होती है कि हाई कोर्ट की तरह ये कंटेम्प्ट के अगेंस्ट अपना डिसीजन ले सकता है। अगर हम लोग इंडिपेंडेंस की बात करते हैं तो जो कंडीशंस ऑफ सर्विस होती है ना, वो सेम होती है एज अ जजेस ऑफ हाई कोर्ट। तो ये हमारे इस एक्ट में मेंशन था, इसमें अमेंडमेंट किया गया था 2006 में, तब इसमें चेंजेस किए गए थे। अगर Administrative Tribunal ने कोई ऑर्डर दे दिया तो उसका अगेंस्ट अगर आपको अपील करना होता है ना, तो आप अंडर आर्टिकल 226, 227 जो होता है ना, उसी स्टेट के रेस्पेक्टिव हाई कोर्ट में आप एक रिट पिटिशन डालकर उसमें अपील कर सकते हो, उनके ऑर्डर्स को चैलेंज कर सकते हो। इसमें ना बहुत छोटी-छोटी सी इन्फॉर्मेशन है और सिर्फ देखो इतना सा एक पेज है आपके सामने, बट ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। यहाँ से आपको बाद में भी क्वेश्चंस बन सकते हैं, एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट है ये। We have this topic in news, survey reaffirms biodiversity richness of Kerala's capital. अब केरला का कैपिटल तिरुवनंतपुरम में, ये आपको बेसिक पता होना चाहिए। तो यहाँ पर जो वाइल्ड लाइफ डिवीजन है ना, उन्होंने रिसेंटली बताया था कि इस रीजन को ना एज अ Biodiversity Hotspot का रेलेवेंस दिया जा सकता है, क्योंकि यहाँ पर उन्होंने रिसेंटली एक सर्वे किया था, उसमें बहुत सारी चीज़ें निकल के आई थी। तो बहुत सारी सेंचुरीज़ वगैरह के अंदर, जैसे कि पेपारा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, अगस्त्यमले बायोलॉजिकल पार्क वगैरह, इन सब में उन्होंने सर्वे किया था। अब इसमें ना बहुत सारी स्पीशीज़ के ऊपर इन्होंने डेटा दिया हुआ है, वो सारी स्पीशीज़ आप याद भी नहीं कर सकते और उस पर इतना मेहनत नहीं की जानी चाहिए। एक चीज़ जो छोटी सी आपको दिमाग में रखनी है वो है बटरफ्लाई की डाइवर्सिटी को लेकर के। बेसिकली ध्यान रखना है किस किस तरह के टर्म्स होते हैं। तो कॉमन ऑनिक्स एक बटरफ्लाई का नाम होता है, जनरली ऐसा लगता है कि कोई बर्ड होगा ऑनिक्स करके। पालनी फ्रिटिलरी करके भी हैं। Then red disc bush brown, white hedge blue, Hampson's hedge blue, rosy oak blue, painted courtesan, courtesan. ये बस नाम का थोड़ा आइडिया रखना है, इसके नोट्स भी बनाने की ज़रूरत नहीं है, just simply try to remember. हमारे लिए यहाँ पर जो टॉपिक समझने का है ना, वो है बायोडाइवर्सिटी के हॉटस्पॉट क्या होते हैं। इसको लेकर के पहले एक क्वेश्चन आया भी है एंड ये थोड़ा सा हमारे को समझना पड़ेगा क्योंकि इसमें फ्यूचर में भी कुछ ना कुछ आ सकता है।
अगर मैं आप लोगों को पहले क्वेश्चन दिखा दूं कि क्या क्वेश्चन आया था, 2010 में हमारा क्वेश्चन आया था, तो दो स्टेटमेंट दिए गए थे। Biodiversity hotspots are located only in the tropical regions. Okay ठीक है, देखते हैं। इंडिया के पास चार बायोडाइवर्सिटी के हॉटस्पॉट्स हैं, फिर चारों के नाम दिए, eastern Himalayas, western Himalayas, western Ghats and the Andaman and Nicobar islands. अब हम लोग 2010 के इस क्वेश्चन को देखेंगे, ऊपर पढ़ते हैं इस टॉपिक को डिटेल में, हम इस क्वेश्चन का आंसर आराम से कर पाएंगे। बायोडाइवर्सिटी के हॉटस्पॉट्स क्या होते हैं? देखो बायोडाइवर्सिटी तो एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है। हॉटस्पॉट्स बेसिकली बहुत प्रोमिनेंट जगह होती है, यानी कि यहाँ पर स्पीशीज़ काफ़ी रिच मात्रा में होते हैं, एंडेमिज्म भी हाई डिग्री में होता है। तो एक ब्रिटिश के बायोलॉजिस्ट थे नॉर्मन मेयर, उन्होंने टर्म दिया था 1988 में। बेसिकली यहाँ पर एक्सेप्शनल लेवल का प्लांट एंडेमिज्म मिलेगा और इसमें हैबिटेट का लॉस भी हो रहा होता है। देन हमारे पास एक सी आई है, एक कंजर्वेशन इंटरनेशनल है, उन्होंने मेयर्स हॉटस्पॉट्स को अडॉप्ट किया था 1996 में। तो इस ऑर्गेनाइजेशन ने डिसीजन लिया था कि ये हम लोग हॉटस्पॉट्स के कॉन्सेप्ट को अब आगे पब्लिसाइज करेंगे। तो as per the conservation international ना, किसी भी रीजन को अगर हम हॉटस्पॉट डिक्लेयर करते हैं ना, तो उसके लिए उसके दो बहुत स्ट्रिक्ट क्राइटेरियाज हैं। प्लीज़ रिमेंबर दीज क्राइटेरियाज, ये एग्जाम में पूछे जाते हैं, आ चुके हैं पहले। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है उसमें एटलीस्ट 1500 स्पीशीज़ होनी चाहिए वेस्कुलर प्लांट्स की, यानी कि वो 0.5% से ज़्यादा होना चाहिए of the world's total. Endemic का मतलब उनकी बहुत हाई परसेंटेज होनी चाहिए प्लांट लाइफ की, वो जो कि प्लानट पे कहीं और नहीं पाई जाती है। तो हॉटस्पॉट अगर हम दूसरे शब्दों में कहें तो वो इररिप्लेसेबल है। सेकंड जो इंपॉर्टेंट कंडीशन है, it should have lost at least 70% of the original habitat. 70% उसका जो ओरिजिनल हैबिटेट था उसका नुकसान हो चुका होगा, यानी कि उसके पास तकरीबन 30% या उससे कम अपने ओरिजिनल नेचुरल वेजिटेशन का भी बचा हुआ है, यानी कि वो इररिप्लेसेबल भी है और वो थ्रेटेंड भी है। सी, तो यूनिकनेस भी है उसमें और उसको थ्रेट भी बहुत सारा है। तो 1999 में सी आई ने आइडेंटिफाई किए थे 25 बायोडाइवर्सिटी के हॉटस्पॉट, एक बुक आई थी हॉटस्पॉट्स करके। 2005 में उन्होंने एक अपडेटेड टाइटल निकाला था हॉटस्पॉट्स रिविजिटेड करके। तो जो 35 बायोडाइवर्सिटी के हॉटस्पॉट्स हैं वो अर्थ का ऑलमोस्ट 2.3% कवर करते हैं और ये वर्ल्ड के मोर देन 50% जो वर्ल्ड की प्लांट स्पीशीज इसमें आ जाती हैं एंड 42% जो हमारे टेरेस्ट्री यानी कि ज़मीन पर रहने वाले जो जानवर होते हैं ना, वर्टेब्रेट्स, वर्टेब्रेट्स मतलब जिनकी बैकबोन होती है, वो वाले सारे के सारे इन एरियाज़ में एंडेमिक हैं। 2011 में फॉरेस्ट ऑफ ईस्ट ऑस्ट्रेलिया को आइडेंटिफाई किया गया था as a thirty fifth biodiversity hotspot. अब यह है वर्ल्ड का मैप। अगर आप देखोगे इसमें जो रीजन्स हाईलाइट किए गए हैं ना, ये सारे के सारे हमारे बायोडाइवर्सिटी के हॉटस्पॉट्स होते हैं। आपको ना वर्ल्ड के याद करने ज़रूरी नहीं है, बट आपको फोकस करना पड़ेगा इंडिया और उसके आसपास वाले रीजन का। तो ये मैप आपके सामने अगर आप देखोगे तो दिस इज़ इंडियाज़ मैप। ये है हमारा नेपाल का रीजन, यानी कि हमारा हिमालयन रीजन हो गया। देन दिस इज़ ये हमारा जो साउथ ईस्ट एशियन वाला रीजन हो गया, कंबोडिया, थाईलैंड। फिर आप यहाँ देखोगे इंडोनेशिया का रीजन, मलेशिया वाला रीजन भी हो गया, श्रीलंका इज़ आउट देयर, और हमारे वेस्टर्न घाट्स का रीजन भी हो गया। अब इसको थोड़ा सा हम लोग पढ़ लेते हैं।
बायोडाइवर्सिटी के हॉटस्पॉट अगर इंडिया में बात करें तो हिमालयस के अंदर पूरी जो हिमालयन रेंज है ना, यानी कि पाकिस्तान में भी, तिब्बत, नेपाल, भूटान, चाइना, म्यांमार में ये बायोडाइवर्सिटी का हॉटस्पॉट है। Then we have this Indo Burma region, इसमें हमारा नॉर्थ ईस्ट इंडिया है, except Assam and the Andaman group of islands. Alright, ये ध्यान रखने की चीज़ है, ऐसा नहीं कि वो नहीं है, बट वो हम जो निकोबार ग्रुप ऑफ आइलैंड्स है ना, वो सुंडा आइलैंड्स का पार्ट बन जाता है। अगर आप देखोगे उन्होंने अंडमान को हाईलाइट नहीं किया हुआ है यहाँ पर, एक्सेप्ट दिस बोला हुआ ना, तो ये ध्यान रखना कि ये निकोबार वाला रीजन है, ये सुंडालैंड का पार्ट बन जाता है। छोटी छोटी चीज़ें यहाँ पर दोबारा इसलिए वो रिपीट करेंगे ना, तो इन चीज़ों पर ध्यान देंगे अब वो। तो Myanmar, Thailand, Vietnam, Laos, Cambodia and southern China, ये रीजन रहा, ये सदर्न चाइना का रीजन ये रहा थोड़ा सा, और ये वाला रीजन रहा हमारा। देन वेस्टर्न घाट्स और श्रीलंका, इसमें एंटायर वेस्टर्न घाट और पूरा का पूरा श्रीलंका आएगा। ये आप लोगों ने देख लिया हमारा वेस्टर्न घाट और श्रीलंका। अब आता है ये सुंडालैंड वाला, जिसमें क्लियर कर लेना, इसमें निकोबार ग्रुप ऑफ आइलैंड्स है, Indonesia, Malaysia, Singapore, Brunei and Philippines है। ईस्टर्न जो हिमालयाज है ना, जो ओरिजिनली पार्ट था हमारा इंडो बर्मा बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट का, उसमें भूटान था एंड उसको हम लोग सेंट्रल और नेपाल में था। 2004 में एक हॉटस्पॉट रीअप्रेजल क्लासीफाई किया गया था, इसमें दो हॉटस्पॉट थे हमारा, इंडो बर्मा और जो न्यूली डिस्टिंग्विश हमारा हिम-, मतलब नया जो डिस्टिंग्विश किया गया था हम लोगों ने हिमालय को डिफाइन किया था। तो छोटी छोटी सी चीज़ें हैं ये, एंड, uh, ध्यान रखिएगा इन लोगों का, ये रीजन ध्यान रखना। ये जो भूटान के पास वाला रीजन था ना हमारा, दिस असम वाला रीजन जो था, ये हमारे हिमालयन वाले में काउंट हो जाता है, ठीक है, वो यही कहना चाह रहा था बस। ओके, अब जो क्वेश्चन था हमारा, इसका आंसर था हमारा डी, यानी कि पहली बात तो हिमालयन हॉटस्पॉट जो है is home to important populations of numerous large birds and animals. Indo Burma के अंदर हमारे फ्रेश वाटर टर्टाइल स्पीशीज़ मिलते हैं। एंड, uh, देखो इसमें इसने जो, uh, तो सिर्फ ट्रॉपिकल रीजन्स में ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं है, हमारे ट्रॉपिकल रीजन पे क्या टेम्परेट में भी जा रहा है थोड़ा थोड़ा ऊपर है ना, नीचे की साइड पे जा रहा है। तो ट्रॉपिकल रीजन तो जनरली ये हमारा अगर इक्वेटर होता है यहाँ कहीं है, तो ये कुछ हमारा ट्रॉपिकल रीजन के आसपास पड़ेगा, फॉल करेगा ऐसे। ये हमारा ट्रॉपिकल रीजन है। तो अगर आप देखोगे ट्रॉपिकल रीजन के बियॉन्ड भी हमारे hotspots, which means the first statement is wrong. अगर हमारी पहली स्टेटमेंट रॉन्ग हो जाती है तो दूसरी में उसने कहा था ईस्टर्न हिमालयाज़ हैं, वेस्टर्न हिमालयाज़ हैं, वेस्टर्न घाट्स तो हो गया, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स है, तो ये तो नहीं था ना, तो हम लोगों ने चेक कर लिया। ठीक है, बस अब देखो छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन है, अब आप लोगों के सामने कंटेंट भी अवेलेबल है और क्वेश्चन भी अवेलेबल है, तो इस तरीके से आपको याद करना है। मैप मैंने आपको दिखा दिया ढंग से। th January के One-Liner currentaffairs cover करते हैं। सबसे पहला हमारा जो टॉपिक है, मोस्टली जो इंडिया में ऑफिसेज हैं अब यूनियन गवर्नमेंट के, वो सारे के सारे अब फुली डिजिटल होने वाले हैं। रिसेंटली आप लोगों को पता होगा कि एम्स दिल्ली में एक रैंसमवेयर का अटैक हुआ था, जहाँ पर डिमांड की गई थी 200 करोड़ के आसपास की। तो अब अभी तक राइट नाउ 74 मिनिस्ट्रीज और डिपार्टमेंट ऐसे हैं जो ई ऑफिस के हमारे 7.0 वर्जन पर पहुँच चुके हैं। ई ऑफिस को डिज़ाइन और डेवलप किया गया है एन आई सी के द्वारा, which comes under ministry of electronics and information technology. तो गवर्नमेंट की मोस्टली ऑफिसेज ई हो जाएंगे, मतलब सब कुछ इलेक्ट्रॉनिक हो जाएगा।
तो रिसेंटली यूएन का एक रेजोल्यूशन था इसराइल को लेकर के। यूएन की जो जनरल असेंबली है ना, अब जनरल असेंबली उसके सिक्स प्रिंसिपल ऑर्गन्स में से एक है। जो भी 193 मेंबर स्टेट्स है ना यूएन के, वो सारे के सारे जनरल असेंबली में है। तो it is the only UN body जिसमें यूनिवर्सल रिप्रेजेंटेशन है। रिसेंटली ना तो यूएन की जनरल असेंबली में एक रेजोल्यूशन पास किया गया था for the International Court of Justice. अब इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस जो है ना, ये यूएन का ही एक जुडिशियल पार्ट है, हाईएस्ट जुडिशियल बॉडी है। तो उनसे एडवाइजरी मांगी गई थी किस बात को लेकर के कि ये बताओ कि ये जिस तरीके से बेसिकली 1967 से जब से इसराइल ने ये कुछ बहुत सारा प्रोलॉन्ग ऑक्यूपेशन किया हुआ है और पैलेस्टीनियन टेरिटरी का एनेक्सेशन भी किया हुआ है, तो हमें ये डिसाइड करना था कि इसके कारण बहुत सारा वहाँ पर जो डेमोग्राफिक कॉम्पोजिशन है वो चेंज हुआ है एंड जो हमारी वहाँ पर जेरूसलम है उसका कुछ स्टेटस वगैरह चेंज होने की बात की गई है, बहुत सारे डिस्क्रिमिनेटरी लेजिस्लेशन और मेजर्स लिए जा रहे हैं। तो उसके ऊपर एडवाइस मांगा गया है इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का यूएनजीए के द्वारा। इंडिया ने उस रेजोल्यूशन में अपनी वोट नहीं दी। फिर गवर्नमेंट ने रिसेंटली स्टार्ट किया था हंड्रेड मोर के नाइन वज्रास। अब के नाइन वज्रास आपको ये दिख रहा होगा, बेसिकली एक तरीके की ये शॉर्ट गन है, ऑलराइट, शेल्स वगैरह फायर करने के लिए। तो एक ना के नाइन थंडर है जो कि साउथ कोरियन army का है, उसी के वर्जन में आता है हमारा के नाइन वज्रा। अब के नाइन वज्रा को इंडिया में लार्सन एंड टोब्रो जो एल एन टी है हमारा बहुत पॉपुलर है, आप लोगों को पता ही होगा, इंडिया की one of the most successful company है। तो इन्होंने साउथ कोरियन डिफेंस टेक्नोलॉजी जो है ना उसका इस्तेमाल करके बनाया था और गवर्नमेंट अभी हंड्रेड के आसपास इनको प्रोक्योर करेगी। प्रोक्योर करने का मतलब होता है टू गेट, प्राप्त करना। फिर सस्टेनेबल श्रिम्प कल्टीवेशन से होप किया जा रहा है कि जो मैंग्रोव है ना सुंदरबंस में वो रिस्टोर हो जाएगा। पहले तो आप लोगों को ये श्रिम्प के बारे में थोड़ा आइडिया होना चाहिए। ये होता है श्रिम्प, आप लोगों ने कहीं ना कहीं फोटोज़ में देखा होगा, कह सकते हो कि एक मतलब जो भी समझना चाहो आप, अब कोई खाता होगा तो उसको ज़्यादा बेहतर पता होगा, बट आपको आइडिया देना था। तो सस्टेनेबल तरीके से अगर श्रिम्प की कल्टीवेशन की जाएगी ना तो सुंदरबंस वहाँ पर उनको दोबारा से रिस्टोर किया जा सकता है। सुंदरबंस जो है ना फॉरेस्ट है ऑलमोस्ट टेन थाउजेंड स्क्वायर किलोमीटर का इंडिया और बांग्लादेश के अंदर। तो जहाँ पे हमारा गंगा का माउथ है ना ओशन में, वो रीजन सुंदरबन का है। अब Sundarbans basically low lying islands ही हैं बे ऑफ बंगाल में, इंडिया बांग्लादेश के अंदर। यहाँ पर मैंग्रोव फॉरेस्ट बहुत पॉपुलर है। एंड जाहिर सी बात है यहाँ पर हमारा रॉयल बंगाल टाइगर जो कि हमारा इंडिया का नेशनल एनिमल है वो पाया जाता है। एंड इसको यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का टैग भी मिला था नाइनटीन एटी सेवन में, और बांग्लादेश की साइड से इसको नाइनटीन नाइन्टी सेवन में भी टैग दिया गया था। तो ये एक नया सस्टेनेबल श्रिम्प कल्टीवेशन की टेक्निक है जिसमें मैंग्रोव जो वहाँ पर डिस्ट्रॉय हो चुके हैं, बायोडाइवर्सिटी को जो नुकसान हो रहा है उसको रिस्टोर करने का प्लान किया जा रहा है। तो कुछ कंसर्न थे कि ये अनसस्टेनेबल एक्वाकल्चर भी हो सकता है एंड पर्टिकुलरली श्रिम्प कलेक्शन का बेसिकली इसके लिए मैंग्रोव के फॉरेस्ट में बहुत सारे ट्रैक्ट्स को पहले क्लियर किया जाएगा। देन वी हैव एक क्रिप्टो अवेयरनेस कैंपेन है आई ई पी एफ के द्वारा। आई ई पी एफ तो रिसेंटली हम लोगों ने देखा ही था। बेसिकली इंडिया के अंदर हो क्या रहा है ना कि क्रिप्टो का जो एक्सचेंज हो रहा है ना उसमें बहुत सारे तरीके से अनलॉफुल प्रैक्टिसेस की जा रही हैं। ड्रग ट्रैफिकिंग में, मनी लॉन्ड्रिंग में, फॉरेन एक्सचेंज के वॉल्यूशन वगैरह किया जा रहा है एंड बहुत बार जी एस टी के रेवेन्यू पर भी इसका इम्पैक्ट पड़ता है। तो ऐसा एस्टिमेशन किया जा रहा है कि 2025 तक इसका 5 बिलियन डॉलर तक का रेवेन्यू चला जाएगा और इसकी कंपाउंड एनुअल ग्रोथ रेट जो है वो 38% तक रही है 2017 से 20 में, और जबकि चाइना में 8% था और यूएस में 10% था। तो एक आउटरीच प्रोग्राम प्लान किया जा रहा है ताकि crypto currencies and online gaming के अंदर लोगों को अवेयर किया जा सके। National internet exchange of India, आप लोगों ने बहुत सारी वेबसाइट देखी होंगी जिनके पीछे डॉट इन लगता है। तो एन आई एक्स आई, निक्सी जो है यह नेशनल इंटरनेट एक्सचेंज है। इन्होंने एक टेंडर निकाला है that only the Indian companies जो कि हमारे कंपनीज एक्ट के तहत रजिस्टर्ड हैं, सिर्फ उनको टेंडर दिया जाएगा कि वो डॉट इन की रजिस्ट्रीज को मैनेज कर सकती हैं। तो निक्सी क्या है, ये भी एक नॉट फॉर प्रॉफिट कंपनी ही है जो कि हमारी indian कंपनीज एक्ट के अंदर आती है। इनका प्राइमरी ऑब्जेक्टिव होता है कि हमारे कंट्री के अंदर इंटरनेट सर्विसेज को कंट्रोल करना, यानी कि जो भी हमारा इंटरनेट ट्रैफिक वगैरह होता है उन सब के कंटेंट प्लेयर्स होते हैं उन सबको मैनेज करना। बड़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, क्रोएशिया जो है वो एक फुल्ली इंटीग्रेटेड यूरोपियन यूनियन का मेंबर बन गया है। अब यूरोपियन यूनियन के अंदर ना एज ऑफ नाउ अगर आप देखोगे 27 मेंबर्स हैं, पहले 28 थी बट ब्रिटेन ने एग्जिट कर लिया था, ब्रेक्सिट हो गया था। तो हुआ क्या है ना, इन्होंने एक्चुअल में ज्वाइन तो 2013 में ही कर लिया था यूरोपियन यूनियन, लेकिन उनकी जो करेंसी थी ना, यूरोपियन करेंसी जो यूरो होता है, ये उसको इस्तेमाल नहीं कर पा रहे थे। क्यों नहीं इस्तेमाल कर पा रहे थे? क्योंकि यूरोपियन यूनियन का एक रूल है कि आपको उनकी करेंसी यूज़ करने के लिए भी ना आपको अपनी कंट्री में कुछ रूल्स होने, जैसे कि आपका इन्फ्लेशन कंट्रोल में होना चाहिए, आपकी पब्लिक स्पेंडिंग अच्छी होनी चाहिए, आपका एक्सचेंज रेट स्टेबल होना चाहिए। तो 2013 के बाद ऑलमोस्ट 9 ईयर्स के बाद क्रोएशिया ने ये सारी क्वालिटीज़ फुलफिल कर ली हैं, सारी जो सॉरी क्वालिटीज़ नहीं, सारी रिक्वायरमेंट जो है इनको फुलफिल कर लिया है। अभी फुल फ्लेज्ड सैटरडे को basically at the stroke of midnight on Saturday Canada ने स्विच किया था। अब हुआ ये है ना, इनके बॉर्डर पर बहुत सारे चेक पॉइंट्स थे वो हट गए हैं, है ना। अब क्या होगा, जो क्रोशियंस है ना, ये इनमें ऑलमोस्ट जो 420 मिलियन पीपल है ना, ये इन 27 कंट्रीज़ में बहुत आराम से रोम फ्री में घूम पाएंगे। इसके लिए ना एक शेंजन, अ, शेंजन एरिया होता है इसको, कुछ लोग इसको स्केजन बोलते हैं, कुछ लोग इसको शेंजन भी बोलते हैं। तो ये जो एरिया होता है ना, इस एरिया में बेसिकली फ्री मूवमेंट हो सकती है उन लोगों की जो इन बाउंड्रीज़ के अंदर रहते हैं। तो यानी कि जो 27 मेंबर्स है ना इस एरिया के, अब यूरोपियन यूनियन के कुछ कंट्रीज इस एरिया का पार्ट नहीं है, जैसे कि बुल्गारिया, साइप्रस और आयरलैंड। एंड 4 नॉन यूरोपियन कंट्रीज़ हैं, आइसलैंड, लिechtenstein, नॉर्वे और स्विट्जरलैंड। इन्होंने इस एग्रीमेंट को एक्सेप्ट किया हुआ है। तो देखोगे आप लोग, अ, 3 कंट्रीज़ बाहर हैं और 4 कंट्रीज़ अंदर हैं। तो अगर आप इस एरिया में जाते हो तो आपको यहाँ पर एक कंट्री से दूसरी कंट्री में जाने में पासपोर्ट और वीज़ा नहीं लगता। देन जी ट्वेंटी, आपको पता है कि इंडिया के पास की प्रेसिडेंसी आ गई है अभी 2023 में। जी ट्वेंटी में बहुत कुछ होगा इंडिया में, आपको बहुत कुछ देखने को मिलेगा। तो अभी रिसेंटली गुजरात में इसका एक, सॉरी गुजरात कह रहा हूँ, इसका, अ, ये बैंगलोर में होगा basically, this will be in the, अ, यहाँ पर लिखा नहीं है बट ये बैंगलोर में होगा। जी ट्वेंटी का डिजिटल इनोवेशन अलायंस है। इसमें क्या किया जाएगा कि स्टार्टअप्स वगैरह के द्वारा कैसे इनोवेटिव और इंपैक्टफुल डिजिटल टेक्नोलॉजी को डेवलप किया जा सकता है, उसको लेकर के जो भी जी ट्वेंटी के नेशंस है, बाकी जो नॉन मेंबर्स जिनको इन्वाइट किया जाता है, वो सब इस चीज़ को, इस टॉपिक को एड्रेस करेंगे। एग्रीकल्चर में, हेल्थ में, एडटेक में, फिनटेक में, secure digital infrastructure etcetera etcetera में। तो दिनेश कुमार शुक्ला जी है वो रिसेंट जो कि पहले एडी थे हमारे ऑफ ईडी और मतलब डायरेक्टर थे, उन्होंने चेयरमैन की पोजीशन ले ली अब इसकी। तो ये ए ई आर बी क्या है? एटॉमिक एनर्जी रेगुलेटरी बोर्ड है। इसकी शुरुआत तो की गई थी 1983 में प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा, एंड एटॉमिक एनर्जी का हमारा जो एक्ट है ना 1962 का, उसके थ्रू इसको पावर भी मिलती है। बेसिक सा था एटॉमिक एनर्जी रेगुलेटरी बोर्ड के बारे में थोड़ा सा आपको बस क्लिक करना चाहिए, अच्छा ठीक है हाँ, अदरवाइज ये जो टॉपिक है ये ssc का ज़्यादा बनता है ये static. Then we have eco parks. Eco park क्या होता है? इकोलॉजिकल पार्क होता है, ग्रीन स्पेस होता है, बहुत स्पेशल केयर की जाती है वेजिटेशन की, इकोसिस्टम की जो उस एरिया में रहते हैं। ये लार्ज भी होते हैं, दूसरे लैंडस्केप के साथ कनेक्ट भी करते हैं, नेचर कॉन्जर्वेशन काफ़ी अच्छा होता है, एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एम्बिशंस होते हैं। बस तो ये थे हमारे सारे के सारे वन लाइनर Current Affairs. अब इंपॉर्टेंट चीज़ देखते हैं, अर्थ एट पेरिहिलियन th January 2023। तो बेसिकली दिसंबर का जो सॉलिस्टिस था उसके ऊपर भी हम लोगों ने कवर किया था वो, तो अभी उसके ऑलमोस्ट दो वीक के बाद, तो पेरिहिलियन का मतलब होता है कि जब अर्थ जो होता है ना वो सन के क्लोजेस्ट होता है। अगर आप इस फीच देखोगे तो जनवरी में पेरिहिलियन होता है और जुलाई में एपहीलियन। एपहीलियन का मतलब कि सन से वो मैक्सिमम डिस्टेंस पर होती हैं। अगर आप देखोगे तो किलोमीटर में 147.1 मिलियन किलोमीटर, ये क्लोजेस्ट अर्थ, क्लोजेस्ट डिस्टेंस है जहाँ पर अर्थ सन के कितना करीब जा सकती है। और यहाँ पर आप देखोगे जुलाई के अंदर ये 152 यानी कि ऑलमोस्ट 5 मिलियन किलोमीटर का डिस्टेंस बढ़ जाता है। तो अर्थ अपने पेरिहेलियन पर पहुँचती है because of the its revolution around the sun. ये जो वर्ड है इसका, अ, मतलब है पेरी का मतलब नियर होता है और हेलियो मतलब जाहिर सी बात है ग्रीक गॉड सन को हेलियो बोलते थे। तो एपहीलियन जुलाई में होता है, थोड़ा डिस्टेंस आप याद रखना चाहो तो याद रख लेना, एंड, uh, वैसे इतना इंपॉर्टेंट है नहीं, but just have an idea about this. अब जब अर्थ अपने पेरिहेलियन पर होती है तो जाहिर सी बात है कि अर्थ के क्लाइमेट के अंदर कोई ऐसा बहुत बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंट तो नहीं होता चेंजेस, क्योंकि वो इसके टिल्टेशन के ऊपर डिपेंड करता है। आप लोग देख रहे हो ना यहाँ पर ये पोल्स जो हैं टिल्ट किए हुए हैं, तो अर्थ हमारी जो है वो थोड़ी सी टिल्टेड है। ये तो आप लोग बेसिक चीज़ें हैं ज्योग्राफी में, इसमें तो एक्सप्लेन करने का कुछ है नहीं। तो ये याद रखना पेरिहेलियन का टाइम कौन सा होता है, जनवरी का, और उससे दो सप्ताह पहले होता है दिसंबर सॉलिस्टिस। I think summer solstice के ऊपर क्वेश्चन आया आपका पहले प्रीलिम्स में, there was a question based on summer, uh, solstice. तो ये आते रहते हैं, छोटी छोटी चीज़ें हैं ये। पेरिहेलियन का मतलब पता होना चाहिए, एपहीलियन का मतलब भी पता होना चाहिए आप लोगों को। बस ये टॉपिक इतना ही था, अभी हम लोग आगे प्रोसीड करेंगे। अब एक बार जो हमारी हाईलाइट्स है न्यूज़ की उनको ज़रा कवर कर लेते हैं। सबसे पहले जो हमारी हाईलाइट आई थी उसमें आई थी no need for extra curbs on the free speech of ministers, ये सुप्रीम कोर्ट ने बोला है। ये नीचे दोबारा से रिपीट हुआ ना, जहाँ पर एक्सटेंशन में है ना, उसमें कवर करते हैं। फिर ये है we do not believe in war but will fight if force to. तो राजनाथ सिंह जो हमारे, हमारे डिफेंस मिनिस्टर, उन्होंने कहा था अभी रिसेंटली क्या हुआ ना कि अरुणाचल प्रदेश के अंदर कुछ 28 के आसपास इंफ्रास्ट्रक्चर के प्रोजेक्ट्स थे, उनको डेवलप किया गया था बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। तो यहाँ पर आपको बी आर ओ के बारे में पता होना चाहिए। आज एक Editorial है नीचे, अ, एक और टॉपिक है उसमें बी आर ओ के बारे में एक्सप्लेन किया हुआ है, तो वहाँ बी आर ओ के बारे में पता चल जाएगा। बेसिकली वहाँ पर हम लोगों ने बॉर्डर विलेजेस की बात की गई है Editorial में, तो वहाँ ये हम लोग एक्सप्लेन करके डिटेल में चेक कर लेंगे।
देन नेक्स्ट एक फोटो एक्सपो हुआ था ऑन द इंडिजीनियस, यानी कि इंडिया में पाई जाने वाली फिश स्पीशीज़ के लिए। इसमें आपको अगेन जो मैंने आप लोग को बताया ना अभी रिसेंटली, अ, केरला का जो तिरुवनंतपुरम में कुछ बटरफ्लाइज के नाम बताए थे, तो ऐसे थोड़ा नाम याद रखना कि थमीरा बारानी बार्ब करके जब नाम आ जाता है, रूहानी बाब करके, तो बार्ब जो वर्ड होता है फिशेस के लिए यूज़ किया जाता है, क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस पहले आए हुए हैं। तो अराउंड वन फोर्टी, वन फिफ्टी पोर्ट्रेट्स हैं फ्रेश वाटर के और ब्रैकिश वाटर के फिशेस के, जो कि, अ, इको पार्क में मिलते हैं चेटपेट में। अब इको पार्क आप लोगों ने रिसेंटली अभी भी हम लोगों ने देख लिया ना, वन लाइनर जो करंट अफेयर थे, तो देखो कितनी सारी चीज़ें कनेक्ट हो जाती हैं एक ही दिन के न्यूज़पेपर में ही। देन मूविंग फर्दर, हाँ ये आपको नोट डाउन करना है, city residents will get a glimpse of the north east culture, ये हमारे ये गवर्नर ने बोला था। तो तमिलनाडु के अंदर बेसिकली जो अपने आप में खुद बहुत हाई रिच है, वहाँ पर एक, एक तरीके से ना एक ऑक्टेव 2023 का फेस्टिवल है। अभी मैंने आपको क्यों दिखाया है ना, क्योंकि यहाँ पर ना आपको सिर्फ यही याद करना है, जहाँ पर भी आपके नोट्स होंगे ना, तो उसमें जो नॉर्थ ईस्ट रीजन का आपने कहीं पर भी नोट्स बनाया उसमें ऑक्टेव लिख लेना, ऑक्टेव 2023 करके, क्योंकि जब आप लिखोगे ना तो प्रमोट करने के लिए नॉर्थ ईस्टर्न रीजन को इस तरह के फेस्टिवल सेलिब्रेट किए जाने चाहिए ताकि वहाँ का आर्ट एंड कल्चर भी प्रमोट किया जा सके। अब you can use this in G S one also, and उसमें अगर कोई नॉर्थ ईस्ट का दूसरा रीजन आता है, जैसे कि अगर फॉर एग्जांपल जी एस थ्री में आपका क्वेश्चन बनता है, अ, सिक्योरिटी रीजन से, एक्सट्रीमिज्म से, तो वहाँ के लोगों को इन्वॉल्व करने के लिए भी अगर उस रीजन में होता है तो यहाँ पर भी इस तरह के फेस्टिवल्स का इस्तेमाल किया जा सकता है। बाकी जो 8 स्टेट्स हैं हमारे, वहाँ से हमारी 4% इंडिया की पॉपुलेशन आती है और 8% हमारी ज्योग्राफी है। It's a very factual thing, अगर आपको इस नॉर्थ ईस्टर्न टाइप का कोई क्वेश्चन बनता है उसमें कुछ भी नहीं आता है तो ये चीज़ तो लिखी ही जा सकती है। देन आगे चलते हैं, आगे चलते हैं। हाँ, ये भी एक थोड़ा सा एग्जाम्पल आप लिख सकते हो। सुप्रीम एक हाई कोर्ट का स्टेटमेंट आया था, उन्होंने कहा था कि बहुत सारी जो पेटी ईगोइस्टिक फाइट्स होती है ना माँ बाप के बीच में, एक मैरिड कपल के बीच में, उनमें जो छोटे बच्चे होते हैं ना उनका मोहरा बन जाते हैं। तो बस इतना ही लिखना है, क्योंकि कभी-कभी जो चाइल्ड रिलेटेड इश्यूज आते हैं ना, अब उसमें जस्टिस जुवेनाइल वाला एक्ट के बारे में अगर कुछ लिखना हो या फिर, अ, कुछ भी आ सकता है, बेसिकली सोशल इश्यूज़ वाले जो मुद्दे हो सकते हैं ना, वहाँ आप मेंशन कर सकते हो कि इट वाज ऑल्सो, अ, मद्रास के हाई कोर्ट ने भी बात कही थी कि पेरेंट्स की जो ईगोइस्टिक फाइट्स होती है ना उसमें children they become the pawns, और ये उनकी मेंटल हेल्थ को बहुत इंपैक्ट करता है। तो जस्ट इन केस अगर कोई आपका मेंटल हेल्थ का टॉपिक है, see these are innovative ideas. UPSC आपको वो नहीं चाहता कि आप रटे रटाए पॉइंट्स रट लो कि हाँ बच्चों को ये होना चाहिए, फलाना चाहिए, एजुकेशन मिलनी चाहिए, हेल्थ मिलनी चाहिए। They want you to go deeper, क्योंकि कल को जब आप एक एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर बनते हो ना, ऐसे मुद्दे आपके सामने आते हैं। अभी जो केस था ना, ये केस ऐसा चल रहा था कि माँ बाप थे वो यूएस में रहते थे, उनकी आपस में प्रॉब्लम थी, अब उनकी माँ उन बच्चों को लेकर के ज़बरदस्ती इंडिया में आ गई है, तो एक केस था चल रहा था माँ बाप का आपस में। बट हाई कोर्ट ने कितना अच्छा स्टेटमेंट दिया ना कि पेटी ईगोइस्टिक फाइट्स होती हैं मैरिड कपल की, उसमें बच्चे उनका मोहरा बन जाते हैं, उनका इस्तेमाल किया जाता है। तो ये मेंटल हेल्थ को लेकर के और बच्चे की ग्रोथ को लेकर के उनके सोशल इश्यूज, चाइल्ड क्या क्या प्रॉब्लम्स फेस करता है, बिकॉज कल को जब आप ऑफिसर बनोगे आपके सामने ऐसे केसेस आएंगे, इसलिए इनके बारे में अवेयर होना, और ये वो इनोवेटिव सॉल्यूशंस हैं और वो प्रॉब्लम्स हैं जो यूपीएससी आपसे डिमांड करता है।
देन एक और एग्जांपल देखो, जब बात की जाएगी ना ट्राइबल एरियाज़ की, सी फिफ्थ शेड्यूल है हमारा और हमारा सिक्स शेड्यूल है। तो फिफ्थ शेड्यूल के अंदर तो हम लोग जो बात करते हैं वो है शेड्यूल्ड एरियाज़। सिक्स शेड्यूल में जो एरियाज़ हैं which is A M T M, Assam, Meghalaya, Tripura, Mizoram, यहाँ पर इनको हम एक्चुअली ट्राइबल एरियाज़ बोलते हैं। ये दोनों जो शेड्यूल है ना वो डिफरेंस है। फिफ्थ वाले को हम लोग शेड्यूल एरियाज़ बोलते हैं और फिर सिक्स्थ वाले को हम लोग ट्राइबल एरियाज़ बोलते हैं। फिफ्थ शेड्यूल के अंदर था कि इंडिया में एक्सेप्ट ए एम टी एम बाकी सब स्टेट्स के अंदर कुछ शेड्यूल्ड एरियाज डिक्लेयर किए जाएंगे। कौन डिक्लेयर करता है? प्रेसिडेंट डिक्लेयर करते हैं। और राइट नाउ ये टेन स्टेट्स ने कर दिए हैं डिक्लेयर, ऐसा है। तो वैसे तो आपको टेन स्टेट्स के नाम भी याद होने चाहिए, बट मैंने ये आपको क्यों हाईलाइट करके दिया है ना, क्योंकि जब क्वेश्चन आता है ना ट्राइबल्स वगैरह के इश्यूज़ के लिए, तो this is something you can mention as an example कि ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी उनके लिए अवेलेबल नहीं होती। तो अराउंड आप एक एग्जाम्पल लिख देना कि hundred and ten students walk almost eight kilometre every day in the Bargur hills of Erode district in the मतलब सदर्न इंडिया, ये लिख सकते हो आप लोग। तो ये छोटा सा एग्जाम्पल है, बट देखो लोकेशन का नाम आ गया, एक नंबर आपने मेंशन कर दिया है, आपने ट्राइबल स्टूडेंट्स का इशू भी हैंडल कर दिया है। This is the social issue that they face. Social भी और इंफ्रास्ट्रक्चर इशू में भी आएगा, क्योंकि ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी अवेलेबल नहीं होती बच्चों के लिए। आगे चलते हैं, आगे चलते हैं, और क्या है हमारे पास, ये वाला तो कर लिया हम लोगों ने। देन ये Editorial अभी करेंगे आगे कवर इसको हम लोग अच्छे से। उसके बाद फर्दर ये देखो रिसेंटली मैंने आप लोगों को बताया था ना, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना को रिमूव कर दिया गया था, तो ये आगे आगे फर्दर इसके ऊपर तो डेवलपिंग न्यूज़ में अभी कांग्रेस का भी कुछ कमेंट आया है, ये हम लोग कवर कर चुके हैं Editorial में, बहुत डिटेल में किया था। Now this is important, not all the religious conversions are illegal, ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने बोला है। तो मध्य प्रदेश का ना एक फ्रीडम ऑफ रिलीजन एक्ट है दो हज़ार इक्कीस का, वो मैंडेट करता है कि जब भी किसी पर्सन को कन्वर्ट होना होगा या फिर किसी प्रीस्ट वगैरह को ना, तो उनको एक कन्वर्जन ऑर्गेनाइज करना होता है, यानी किसी पंडित वगैरह को, और किसी को जनरली जो होती है शादी के मामले जो होते हैं ना, मैरिज करना होता है दूसरे फेथ में, तभी कन्वर्जन हो रहा होता है, तो उनको अपने डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को ना दो महीने का एक प्रायर डिक्लेरेशन देना पड़ेगा, ऑल राइट, कि और ये बताना पड़ेगा कि उनका जो रिलीजियस फेथ है उसमें किसी भी तरीका कोई फोर्स के द्वारा या किसी प्रभाव से या ज़बरदस्ती या फिर किसी लालच दे करके उनका कन्वर्जन नहीं किया जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने यही बोला था कि देखो सारे के सारे रिलीजियस कन्वर्जन होते हैं ना, they are not illegal, even अगर वो मैरिज वगैरह भी हो रही होती है। तो उन्होंने ये बेसिकली एक मैंडेटरी प्रोविजन जो था ना, जिसमें इनको दो महीने से के आसपास सिक्सटी डेज़ का इंटीमेशन देना था, उसको फ्रीज करने की बात की थी हाई कोर्ट के डिसीजन को। जस्ट एक मैंने आपको बताने की कोशिश की कि सुप्रीम कोर्ट क्या सोच रहा है इस चीज़ के ऊपर अभी, इसमें वैसे कुछ नोट डाउन करने का नहीं था। This is very very important. Public functionaries should be more responsible in their speech. Justice Nagarathna. Justice Nagarathna ji recently news में थी बिकॉज जो डिमोनेटाइजेशन का फोर इस टू वन का वर्डिक्ट आया था, उसमें जो वन का डिसेंट था उसमें जस्टिस नागरत्ना जी का था वो। उन्होंने एक स्टेटमेंट दिया, hate speech denies human beings the right to dignity. पता है क्या, अगर आपको कोई ये टॉपिक आएगा ना हेट स्पीच का, आप ये लाइन लिखो, hate speech denies humanity human beings the right to dignity.
सुप्रीम कोर्ट का लिख दो, कोट कर दो कि सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा बोला है, इस स्टेटमेंट की वैल्यू बहुत ज़्यादा हो जाती है। The moment you mention law commission, second A R C, NITI Aayog ने ऐसा बोला था, उस मिनिस्ट्री ने ऐसा बोला है, इंडिया की खुद की गवर्नेंस की चीज़ें बोल देते हो ना, वो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। तो ये स्टेटमेंट यहाँ पर इतना काफ़ी था। बाकी उन्होंने ये कहा है कि इस टॉपिक के अंदर ना एक्चुअल में कि देखो भाई साहब, हर एक सिटीज़न के पास ना आ, कुछ राइट्स मिलते हैं हमारे आर्टिकल 19 के अंदर, जो राइट टू फ्रीडम होता है, उसमें स्पीच एंड एक्सप्रेशन का भी होता है। तो उन्होंने एक तरीके से रिवाइव करने की कोशिश की, देखो भाई साहब ये ऐसा नहीं है कि आपको पूरी लिबर्टी मिल जाएगी, उस लिबर्टी के ऊपर कुछ रिस्ट्रिक्शंस होते हैं, आपको उन रिस्ट्रिक्शंस का फॉलो करना होगा। कुछ रिस्ट्रिक्शंस क्या होते हैं, जैसे कि मोरालिटी को लेकर के आप किसी को जाकर के पब्लिकली इंसल्ट कर देते हो, उससे अगर कोई वायलेंस क्रिएट हो जाती है तो जाहिर सी बात है कि आपको वो लिबर्टी जो होगी वो कोर्ट एक्सेप्ट नहीं करेगा उस चीज़ को। You have the right, you can say some certain things, आप खुलेआम बोल सकते हो, बट आप किसी के सेंटिमेंट्स को हर्ट कर रहे हो, है ना, आप कहीं पर डिस्टर्ब, आपकी स्पीच के कारण कोई डिस्टर्बेंस क्रिएट हो गया, ठीक है, आपने किसी के रिलीजन पर, आपने किसी के फेथ पर, आपने किसी के थॉट प्रोसेस पर, किसी के पर्सनल लाइफ पर कुछ बोल दिया, और या तो इंसान चुप रह गया, चुपचाप चला गया, वो बात खत्म होगी। बट देर आर सिचुएशंस जहाँ पर लोग रिवेंज की सेंटिमेंट्स को क्रिएट कर लेते हैं, हेट स्पीच के कारण बहुत सारा वायलेंस भी हो जाता है, ह्यूमन डिग्निटी को भी डिग्रेड करता है ये। तो उन मामलों के अंदर रेस्ट्रिक्शंस लगाए जाते हैं, है ना। तो पब्लिक ऑर्डर मेंटेन करने के लिए रिस्ट्रिक्शंस लगाए जाते हैं। ये सब आपके फंडामेंटल राइट्स में डिटेल में गिवन है, मैंने जस्ट आपको एक रिवीजन देने के लिए बताया था कि ऐसा याद रखना है आपको। ये भी और ज़रूरी है। PM and CM have no disciplinary control over the members of the council of minister, supreme court ने कहा है। देखो होता क्या है ना, एक तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होता है ना, ये दोनों जगह पर होता है, ये सेंटर में भी होता है और ये स्टेट में भी होता है। अब काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स का हेड कौन होता है? सेंटर में होता है प्राइम मिनिस्टर, स्टेट में होते हैं चीफ मिनिस्टर। तो उन्होंने कहा कि देखो भाई साहब, अपॉइंटमेंट कौन करता है? प्राइम मिनिस्टर एडवाइस करते हैं प्रेसिडेंट को कि प्रेसिडेंट साहब ये लोग हैं, इनकी लिस्ट मैं लेके आया हूँ आपके पास, मैं इनको रिकमेंड कर रहा हूँ, आप इनको काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स में ऐड कर दीजिए। सेंटर के ऊपर चीफ मिनिस्टर भी एक लिस्ट लेके जाते हैं गवर्नर के पास, बोलते हैं कि साहब ये जो राज्यपाल होता है कि मैं ये लिस्ट लेके आया हूँ, इनको आप लोग काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स में ऐड कर दीजिए। तो यानी कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो होता है ना, वो किस पे काम करता है? The pleasure of president at centre and the pleasure of governor at state level पर। अब उन्होंने ये कहा कि जब ये रिकमेंडेशन प्राइम मिनिस्टर की और चीफ मिनिस्टर की आई थी ना, सुप्रीम कोर्ट बोलता है कि देखो भाई आपके पास ना कोई ऐसा विप नहीं होता है। विप मतलब क्या होता है, हमारे पार्लियामेंट के अंदर ना और हमारे जो state legislative assemblies and state legislative councils होते हैं, उसमें विप एक पर्सन ही होता है। विप की उसको एक पोजीशन कह सकते हो दी जाती है। विप का काम क्या होता है कि जब भी कोई पार्लियामेंट का सेशन हो रहा होता है ना, तो पार्टी के जो बाकी सारे मेंबर्स होते हैं उनकी अटेंडेंस वगैरह को मेंटेन किया जाए। एक तो अटेंडेंस को और उनको ये इन्फॉर्म करना कि देखो भाई आज पार्टी एक पर्टिकुलर बिल पास करेगी। जैसे हमारा एग्जांपल देता हूँ, 2019 में जब आर्टिकल 370 की बात की गई थी ना, तो जाहिर सी बात है कि 370 जैसे आर्टिकल को लेकर के बहुत सारा ऑपोजिशन एकदम से शोर शराबा मचाएगा। तो उन्होंने कहा था कि 370 का बिल पास करना होगा, तो जो भी हमारे मेंबर्स हैं, हमारे एमपीज़ हैं ना, उन सबको प्रेजेंट होना होगा। अब उन एमपीज़ को कौन इन्फॉर्म करता है? पार्टी का विप होता है एक, एक पर्सन को रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जाती है कि आप अपने सभी पार्टी मेंबर्स को ये चीज़ें दी, दी जाएंगी। तो एंड उनको बोलता रहो लगातार कि डिसिप्लिन मेंटेन करें, ठीक है, आज पर्टिकुलर मुद्दा डिस्कस होगा तो आप भी आएँ, अपनी राय रखें, आप अपनी मिनिस्ट्री का रिपोर्ट सबमिट कीजिए और आप ये वाला मुद्दा उठाइए पार्लियामेंट में। इट्स समबडी इसको एक जिम्मेदारी दे दी गई है कि आप थोड़ा डिसिप्लिन मेंटेन करवाओ, ठीक है, या फिर हमारे इस मुद्दे पर वोट होगी, आप ध्यान रखें कि सब लोग वोट कर रहे हैं नहीं, और कोई अगर अगेंस्ट में वोट करना चाहता है तो वो आपको इन्फॉर्म कर देगा पहले कि आज वो वोट नहीं करेगा, तो वो व्हिप वाली चीज़ दी जाती है। सुप्रीम कोर्ट ये कह रहा है कि देखो भाई साहब ऐसा है ना, आप डिसिप्लिनरी कंट्रोल तो नहीं बना सकते उनके ऊपर, ठीक है, उनके पास एक पावर होती है, उनके पास एक रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। तो गवर्नमेंट्स कभी-कभी एक वेफर थिन मेजॉरिटी के ऊपर भी सर्वाइव करती हैं, है ना। वहाँ पर जो इंडिविजुअल मिनिस्टर्स होते हैं वो दे आर स्ट्रॉन्ग इनफ, एक मिनिस्टर भी पूरी की पूरी सरकार को होल्ड करके रख सकता है, तो you can not just control them. और हमारे देश के अंदर क्या है कि मल्टी पार्टी सिस्टम चलता है, यहाँ पर कोलिशन गवर्नमेंट्स भी चलती हैं। तो उन्होंने बस ये कहा था कि थोड़ा सा कंट्रोल मत करो मिनिस्टर्स वगैरह को, be very lenient to them. और यहाँ पर मैंने आप लोगों को वो कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी के बारे में ध्यान रखना, तो हमारा जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होता है ना, it is collectively responsible to जो हमारा बेसिकली जो लेजिस्लेटिव होता है, लाइक एग्जीक्यूटिव जो हो गया यहाँ पर मिनिस्टर्स वाला कैबिनेट वगैरह का जो होता है, वो कलेक्टिवली किसको रिस्पॉन्सिबल होगा, लोकसभा के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। और ये क्या है, ये हमारा बेडरॉक प्रिंसिपल है of the parliamentary form of government. ये कीवर्ड्स हैं, सब एग्जाम में आ चुके हैं आप लोगों के, जिन्होंने पढ़ लिया होगा उनको पता होगा। देन ये देखो हम लोगों ने दो दिन पहले टॉपिक किया था हमारा हंड्रेड एंड एट्थ जो, अ, साइंस कांग्रेस चल रही है उसी को लेकर के, तो बस एक रिवीजन है। तो प्राइम मिनिस्टर जी ने कहा है कि scientific community must work to fulfil the country's requirements. चाहो तो इस तरह के स्टेटमेंट्स का एग्जाम्पल नोट डाउन कर सकते हो। ये देखो एक और एग्जाम्पल आ गया वीमेन एम्पावरमेंट का। सियाचिन में, अ, कुमार पोस्ट है, वहाँ पर पहली, उम, फर्स्ट वीमेन ऑफिसर है, उनका नाम है कैप्टन शिवा चौहान, एक ऑफिसर है corps corps of the electronics and mechanical engineer से। ये पहली वीमेन ऑफिसर बन गई है जिनको ऑपरेशनली डिप्लॉय किया गया है। कुमार पोस्ट है हमारे सियाचिन ग्लेशियर में, जो कि fifteen thousand six hundred thirty two के फीट पर है। अब सियाचिन ग्लेशियर का क्वेश्चन भी पहले एग्जाम में आ चुका है आपका, और वीमेन का क्वेश्चन इसमें तो नहीं आता है, बट ये आप मेंस में और अपना एथिक्स में एंड कहीं ना कहीं एसे के अंदर और आप ऑप्शन भी अगर आपको रिक्वायरमेंट हो तो यू कैन यूज़ दिस कि वीमेन की देखो, और वीमेन का पार्टिसिपेशन इन द डिफेंस, हाँ देखो कितने सारी जगह पर आप इसको यूज़ कर सकते हो। सो, इसलिए मैंने आप लोगों को दिखाया। ये उसमें मिल जाएगा आपको वहाँ, अ, जो पीडीएफ होगी ना, पीडीएफ में मैंने इसका ये जो ग्रीन कलर के हाईलाइट्स हैं सभी के कलेक्शन वहाँ पर दे दिए हैं। This is also very interesting to understand now कि, अ, सुप्रीम कोर्ट ने कंसर्न जताया है अपना कि ये जो स्मॉल फिशरमैन है ना, they may hit by the purse seine nets. अभी पर्स सीने नेट्स क्या होता है ना, पहले आप लोगों को इनके बारे में जान लेना चाहिए। तो ये कुछ इस तरीके से होता है, अगर आप देख पा रहे हो ना, ये जो फोटो है आपके सामने, ये छोटा सा आपको नाव दिख रहा होगा और कितना बड़ा जाला है। तो ये ना एक पूरा पर्स सीने एक नेटिंग होती है, ऑलराइट। अगर आप देखोगे छोटी छोटी नाव होती है, कितना बड़ा एक नेट क्रिएट कर लेती हैं ये। अब इसमें नेट में इस तरीके से मछलियाँ फंसने लग जाती हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा था कि देखो भाइयों और बहनों, आप लोग जो ये यूज़ कर रहे हो ना ये पर्स सीने नेटिंग का, इसमें क्या होता है ना कि छोटे जो फिशरमैन्स होते हैं ना, उनके पास इतने बड़े बड़े नेट्स नहीं होते। अब ये कौन से होते हैं, सारे के सारे एफ्लुएंट होते हैं, अमीर जो होते हैं ना, इनके पास पैसा होता है, तो ये बड़े बड़े नेट्स खरीद सकते हैं, बोटिंग खरीद सकते हैं। अब तो जो रीजन है हमारा, उसमें तमिलनाडु का रीजन, उसमें उन्होंने कहा था कि इनको 12 नॉटिकल माइल्स जो हमारा इंडिया का, अ, जोन होता है ना, बाउंड्री का जोन होता है, कोस्टल जोन होता है, उसके बियॉन्ड इनको फिशिंग अलाउ की जानी चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि देखो हम इनको अगर अलाउ कर देते हैं ना, तो what about those small fisherman, जो ट्रेडिशनल स्मॉल फिशरमैन है उनका क्या होगा, ये भी हमें जवाब दो आप, अब हमें बता दो, ठीक है। तमिलनाडु का एक ऑर्डर आया था 2020 के अंदर, उन्होंने बैन कर दिया था लार्ज नेट्स को कि ना ये डीप वाटर्स में जाके फिशिंग नहीं करेंगे। अब उन्होंने कहा कि देखो यार फिशिंग का सीज़न होता है और जो एक यूनिफॉर्म बैन पीरियड है 60 डेज़ का, उसमें उन्होंने कहा 15 डेज़ हमें अलाउ कर दो। यहाँ पर आपको इतना ही जाना था। एक तो आपको नेट के बारे में पता होना चाहिए था। ये जो नेट होती है ना, इसमें, अ, बहुत सारे नुकसान होते हैं। अ, अगर आप देखोगे इंडिया और श्रीलंका का जो हमारा मुद्दा है ना, वहाँ पर फिशरमैन का इशू रहता है, वहाँ पर भी ये जो ट्रॉलिंग वाला इशू रहता है ना, ट्रॉलर्स यूज़ किए जाते हैं। एक्चुअली जो नेट होता है ना बहुत बड़ा होता है, तो ज़मीन से ना पूरा का पूरा से ड्रैग करता है, उसमें बहुत सा, बहुत बार नीचे एक्वेटिक प्लांट्स वगैरह भी आ जाते हैं, बहुत सारी बायोडाइवर्सिटी भी डिस्टर्ब हो जाती है, तो वहाँ से भी नुकसान करता है ये। छोटी छोटी चीज़ें हैं। अच्छा, परमानेंट, ये हमारा नेक्स्ट है, permanent members not to hurry, not in hurry to see the UN reforms, ऐसा जयशंकर जी ने कहा है। अब देखो पी फाइव कौन से कौन से कंट्रीज़ हैं, यूएस है, यूके है, फ्रांस है, चाइना है और रशिया है। ये पांच वो कंट्रीज़ है कि जब हमारा यूएनएससी, यूएन का सिक्योरिटी काउंसिल बनाया गया था, उस दौरान इनके पास न्यूक्लियर पावर थी। अभी राइट नाउ इनके अलावा इंडिया के पास है, पाकिस्तान के पास है, नॉर्थ कोरिया के पास है और इसराइल के पास है। तो एज ऑफ नाउ वर्ल्ड के अंदर देर आर, और मतलब ईरान का नाम तो लिया जाता है, but Iran is, we can not say कि उनके पास ऐसे न्यूक्लियर पावर डिक्लेयर्ड है। तो ये कहा जाता है कि ये जो 9 कंट्रीज़ है ना टोटल, इनके पास आज की डेट में न्यूक्लियर पावर है। अब इंडिया इसमें काफ़ी देखोगे अगर आप इन 5 के अलावा, तो India is the one country जो थोड़ा रिस्पॉन्सिबल है अपने न्यूक्लियर पावर को लेकर के। पाकिस्तान पर तो कोई भरोसा नहीं करता, हम क्या कोई नहीं भरोसा करता। नॉर्थ कोरिया का तो मतलब दुश्मन है, आप लोगों ने देखा ही होगा जब Trump was here, Donald Trump was here, and उसके बाद किम जोंग उन जो थे, इनके बीच में कितनी प्रॉब्लम चल रही थी, लग ही रहा था कि बस ये न्यूक्लियर वॉर हो ही जाएगा इनके बीच में। अब इंडिया क्या चाह रहा है ना, इंडिया कह रहा है देखो यार यूएनएससी के ना रिफॉर्म्स, यूएन के रिफॉर्म्स में ना सबसे इंपॉर्टेंट यही है कि यूएनएससी के जो 5 परमानेंट मेंबर्स हैं ना, पी फाइव, अच्छा पी फाइव ये तो 5 परमानेंट होते हैं, 10 टेम्प्रेरी मेंबर्स भी होते हैं जो कि सर्कुलेशन पे रहते हैं, ऑल्टरनेटिव चेंज होता रहता है और इंडिया को भी इसकी मेंबरशिप मिलती रहती है। तो उन्होंने कहा था कि पी फाइव को इंक्रीज़ किया जाए, कम से कम पी सेवन तक लेके जाया जाए। अब इंडिया का प्रपोजल तो ये कि एटलीस्ट हमको ऐड करो, है ना, और अफ्रीकन नेशन से किसी को ऐड करो, क्योंकि आप देखोगे यूके है यूरोप, यूरोप की तरफ से, यूएस हो गया है हमारा नॉर्थ अमेरिका की तरफ से, रशिया और चाइना जो है ये दोनों के दोनों एशिया से हो गए हैं, एंड उसके अलावा जो फ्रांस था ये भी हमारा यूरोप से हो गया है। बट जैसे कि यार अफ्रीकन कॉन्टिनेंट से आपने किसी को नहीं लिया है, ऑस्ट्रेलियन कॉन्टिनेंट का रिप्रेजेंटेशन नहीं, पर ऑस्ट्रेलिया तो अपने आप में कंट्री भी है, कॉन्टिनेंट भी है, बट एटलीस्ट अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में इतने सारे कंट्रीज है, किसी का रिप्रेजेंटेशन तो लो यार।
तो इंडिया कह रहा है हमें भी ले लो और अफ्रीका को भी ले लो। अच्छा, इसके अलावा भी जापान है वो भी कोशिश कर रहा है, जर्मनी भी कोशिश कर रहा है, ब्राज़ील भी कोशिश कर रहा है, इंडोनेशिया भी कोशिश कर रहा है एक्चुअल में देखा जाए तो, कि हम लोगों को भी इसमें मेंबरशिप मिल जाए। इसकी मेंबरशिप मिल जाने से ना वर्ल्ड के अंदर टेररिज्म वगैरह को लेकर के काफ़ी सारे स्टेप्स लिए जा सकते हैं। तो हमारे जो, अ, अभी, अ, एक्सटर्नल अफेयर्स के मिनिस्टर हैं, अ, Jaishankar ji, he is on a visit to Austria. और हम लोगों ने ऑस्ट्रिया वाला टॉपिक भी देखा था कि कैसे माइग्रेशन को लेकर के इन्होंने रिसेंटली एक एग्रीमेंट साइन किया था। तो वहाँ पर उन्होंने ये भी मेंशन किया था कि यूएन के रिफॉर्म्स में टेररिज्म पर भी ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर ये क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म हो रहा होता है ना, इसमें कोई ध्यान नहीं दे रहा, यूएन उस पर स्टेप्स नहीं ले पा रहा है और हमको प्रॉब्लम हो रही होती है। तो बहुत सारी डेकेड्स की प्रैक्टिसेस हैं, इनको चेंज करने की जरूरत है। उन्होंने ये भी बोला कि जो यूरोपियन यूनियन है ना, ये उनमें मतलब काफ़ी डेकेड्स से, दसों सालों से बहुत सारे टेररिज्म चल रहा है, but they are not speaking. वो इसको लेकर के शांत क्यों है इतने, क्या प्रॉब्लम क्या है? और जबकि उसमें से दो मेजर कंट्रीज़ हैं, यूएस है और फ्रांस है, they are part of UNSC also, but ये शांत क्यों इतने? इन्होंने इस चीज़ पर भी थोड़ा सा क्वेश्चन रेज किए थे। देन और आगे चलते हैं जो हमारे एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है। हाँ, गवर्नमेंट ने रेज किया है windfall tax on the crude oil, export of diesel, ATF। अब यहाँ पर आपको ना इंपॉर्टेंट है वो जानना है विंडफॉल टैक्स क्या होता है। तो विंडफॉल टैक्स बेसिकली होता है टैक्स ऑन प्रॉफिट्स। अब कंपनी के अंदर कभी-कभी सडनली बहुत सारे प्रॉफिट्स आ जाते हैं ना, एक्सटर्नल तरीके से कोई प्रॉफिट आ जाता है जो कि अनप्रेसिडेंटेड इवेंट से होता है। अनप्रेसिडेंटेड मतलब कि पहले हम लोगों ने ऐसा सोचा नहीं था कि ऐसा हो जाएगा। अक्सर ही क्या होता है कि एनर्जी का जो पूरा हमारा इकोसिस्टम है उसमें जब प्राइस राइज होता है ना, तब हमारे एकदम से प्रॉफिट इंक्रीज हो जाते हैं। तो रशिया यूक्रेन के कॉन्फ्लिक्ट के कारण ये चीज़ बहुत न्यूज़ में आई थी। तो हम लोग कह सकते हैं कि विंडफॉल को एक अनअर्नड और अनएंटिसिपेटेड गेन होता है ना जब आपकी इनकम के अंदर, जिसमें आपने कोई खुद ने आपने कोई एडिशनल एफर्ट नहीं लगाया था, कोई एक्सपेंस नहीं किया था, तो गवर्नमेंट इसको बेसिकली एक वन ऑफ टैक्स लगाती है रेट्रोस्पेक्टिवली और above the normal rate of tax. तो इस तरह के प्रॉफिट को हम लोग बोलते हैं windfall tax. Generally oil markets के अंदर ज़्यादा हो रहा होता है क्योंकि वहाँ पर फ्लक्चुएशन बहुत होती है ना प्राइस की। तो अगर हम देखें कि ये क्यों लगाना ज़रूरी, इसका रैशनल क्या होता है लगाने का। सी, बहुत सारे वेरिंग रैशनल्स होते हैं गवर्नमेंट्स के वर्ल्ड वाइड, है ना, विंडफॉल टैक्स को इंट्रोड्यूस करने के। वो कह रहे हैं कि जो भी प्रॉफिट हो रहा है उसको रीडिस्ट्रीब्यूट किया जाए। अभी आपको रीडिस्ट्रीब्यूशन जो होगा आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा, कॉन्स्टिट्यूशनल पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, redistribution of the resource etcetera करके। तो प्रोड्यूसर वगैरह को सडनली हाई प्राइस का बेनिफिट मिल जाता है, है ना। तो इस पैसे को हम लोग क्या करेंगे, इसको हम लोग सोशल वेलफेयर के लिए यूज़ करेंगे, ये जो विंडफॉल टैक्स का एक्स्ट्रा अमाउंट आएगा। तो बस यहाँ पर आपको इतना ही जाना था। सो, अ, हाईलाइट्स वाली न्यूज़ हमारी इतनी ही थी, बाकी हम लोग अब आगे की चीज़ें कवर करेंगे।
Editorial है हमारे पास, it is crucial for India to embrace the multi domain operations. Air air vice marshal Manmohan Bahadur ji हैं एंड, uh, एक फॉर्मर डायरेक्टर जनरल भी थे ये centre for the air power studies के लिए। अब आप लोगों को टॉपिक में कुछ कीवर्ड्स मिलेंगे। एक तो कीवर्ड आपको एम डी ओ मिलेगा, मल्टी डोमेन ऑपरेशंस। अगर आप देखोगे इस टॉपिक से आपको क्या सीखने को मिलेगा, अगर आपने जी एस थ्री का पेपर देखा होगा मेंस का 2022 का, उसमें जो लास्ट क्वेश्चन था ना, उस लास्ट क्वेश्चन में ना नक्सलिज्म को लेकर के सवाल उठाए गए थे। उसमें एक कीवर्ड था, उसमें उन्होंने बात की थी इमर्जिंग इश्यूज़ को लेकर के। अभी इमर्जिंग इश्यूज जो कीवर्ड होता है ना, ये पहले कई बार आ चुका है। यूपीएससी वांट्स टू नो कि क्या उस एस्पिरेंट को पता है कि हमारे इमर्जिंग इश्यूज़ क्या हैं, फंडामेंटल्स क्या हैं, बेसिक्स क्या हैं। तो उस तरह के इमर्जिंग इश्यूज जो बदलते रहते हैं, अब इन इमर्जिंग इश्यूज़ में और उसके साथ साथ इसी क्वेश्चन में उन्होंने कीवर्ड दिया था कि एक multi layered, I think multi layered या फिर मल्टी प्रॉन स्ट्रेटजी करके क्या होगा, मल्टी लेयर्ड कर देते हैं, मल्टी डोमेन या मल्टी लेयर्ड करके स्ट्रेटजी के बारे में पूछा था, गवर्नमेंट की क्या स्ट्रेटजी है नक्सलिज्म को हैंडल करने की। इस टॉपिक से हम लोग ये सब समझने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर हमारा कीवर्ड मेजरली रहने वाला है मल्टी डोमेन की ऑपरेशंस में। तो समझते हैं क्या कहना चाह रहे हैं कि अब देखो एग्जाम्पल उन्होंने दिया है कि इंडिया और चाइना के ना आसपास में जो मुठभेड़ होती रहती है ना, स्कर्मिशेस चलते रहते हैं बॉर्डर रीजन्स के ऊपर, तो अब उसको कैसे हैंडल करते हैं हम लोग आज तक। आज तक तो हम लोगों ने कुछ तरीके से हैंडल किया था। हमारे जो, अ, एक्सटर्नल अफेयर्स के मिनिस्टर थे उन्होंने रिसेंटली कहा था कि हम लोगों ने जितने तरीके से army को वहाँ पर डिप्लॉय किया हुआ है ना, वो आगे भी डिप्लॉय रहेगी, फ्यूचर में भी उसका डिप्लॉयमेंट इतना ही रहने वाला है, वो कम नहीं होने वाला, वो रिड्यूस नहीं होने वाला है। तो क्या हम लोग अभी राइट now जो हमारे, अ, मेथड्स हैं हैंडल करने के चाइना के, वो काफ़ी हैं क्या? इज़ इट ओके? क्योंकि ये जो मुद्दा होता है ना सडनली एक बार न्यूज़ में आता है, उसके बाद फिर हमारे कभी इलेक्शन आ गए हैं, कभी हमारा कोई ब्रिज कोलैप्स हो गया इंडिया के अंदर, है ना, कभी कोई यात्रा निकाली जा रही है, जैसे भारत जोड़ो यात्रा चल रही है, फिर हमारा जी ट्वेंटी आ गया, तो इन सब में ना छुप जाते हैं मुद्दे। बट ऐसा नहीं कि वहाँ पर जो स्किर्मिशेस वगैरह चल रहे थे वो बंद हो गए थे, वहाँ पर वो चीज़ें चल रही थी। तो उन्होंने कहा था कि एक टेक्निकल एडवांस तरीका हमें इम्प्लीमेंट करना पड़ेगा। अब सिंस जिन्होंने ये Editorial लिखा है, जिन्होंने ये, अ, कंटेंट प्रेजेंट किया है, वो खुद डिफेंस से बिलोंग करते हैं, he is an air vice marshal. तो उन्होंने बात की थी कि concept of multi domain operations की। क्या है ये मल्टी डोमेन ऑपरेशंस की? उन्होंने कहा था कि सर आप ऐसे मत करो कि मान लो इंडिया चाइना का कुछ चल रहा है तो आप लैंड से अटैक कर सकते हो, सी से अटैक कर रहे हो, या फिर सिर्फ एयर से अटैक कर रहे हो, है ना, या फिर आप स्पेस, अ, टेक्नोलॉजी में जा रहे हो तो स्पेस से अटैक कर रहे हो, या फिर आप इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम का इस्तेमाल कर रहे हो। Do not go for these things. तो उन्होंने कहा था कि मल्टीपल डोमेन्स में एक साथ काम करो। अब ये मल्टीपल डोमेन्स काम कैसे करेगा? उन्होंने कुछ एग्जाम्पल दिया था इसका कि मान लो army की जो, अ, कोस्टल मिसाइल होती है ना, उसकी जो बैटरी, उसकी स्ट्राइक का इस्तेमाल किया जाएगा नेवल वेसल के द्वारा। तो army जनरली लैंड के ऊपर होती है, अब उसका इस्तेमाल कौन करेगा? नेवल वेसल इस्तेमाल करेगा। एयरफोर्स के पास भी एरियल व्हीकल्स वगैरह होते हैं, है ना, उसका इस्तेमाल कौन कर सकता है? उसका इस्तेमाल army कर सकती है लैंड के ऊपर।
अपनी इंटेलिजेंस को गैदर करने के लिए। तो इसी उन्होंने यही कहा कि आप इनको ट्रेनिंग करने की ज़रूरत पड़ेगी ना, इस तरह की चीज़ें। अब उन्होंने एक कीवर्ड एक और दिया था, सी थ्री के बारे में उन्होंने बात की थी। सी थ्री क्या था हमारा? कमांड कंट्रोल एंड कम्युनिकेशन। सोच करके देखो ना, जब ये मल्टी डोमेन्स में इस तरीके से ऑपरेट कर रहे होंगे, लैंड वाला, सी वाला, एयर वाला, स्पेस वाला, they need to go for the command, है ना। उनको कमांड करनी आनी चाहिए, उनको कंट्रोल का पता होना चाहिए, आपस में उनका कम्युनिकेशन कितना स्ट्रांग होना चाहिए। ये तभी हो पाएगा सी थ्री को अगर हम लोग कॉन्सेप्ट को फॉलो करेंगे तो। देन इन्होंने इसी के ऊपर बात करने की कोशिश की थी कि हम लोग कैसे प्लानिंग करेंगे, कैसे एक्विजिशन करेंगे, स्टाफिंग कैसे कर सकते हैं, ट्रेनिंग कैसे कर सकते हैं ना, how can we execute the structure. तो उन्होंने कहा था कि सारे सेंसर जो होंगे, यानी कि उनमें कैपेबिलिटी होनी चाहिए कि वो हमारे एक मल्टी डोमेन ऑपरेशन के आर्किटेक्चर पे काम कर पाएंगे ना। सारे जो सॉल्यूशन प्रोवाइडर्स होते हैं उन सबके पास इनपुट्स और इंस्ट्रक्शंस होने चाहिए, और जो भी हमारा मेन स्ट्रक्चर होगा अगर वो अवेलेबल नहीं होगा तो मिशन कमांड के पास क्या कोई दूसरा ऑल्टरनेटिव अवेलेबल है, ये सारी चीज़ें होनी चाहिए। तो और ये हमें करना पड़ेगा। सी ये जो कॉन्सेप्ट है ना मल्टी डोमेन ऑपरेशंस का, ये एक्चुअल में इंडिया के लिए नया नहीं है। ये चीज़ यूएस के अंदर फॉलो की जा रही है ऑलमोस्ट दस सालों से। और चाइना क्या कर रहा है, चाइना यूएस की मिलिट्री को मैच करने की कोशिश कर रहा है। तो चाइना भी एक तरीके से अपने आप एमडीओ डेवलप कर रहा होगा, बट क्या इंडिया इस पर काम कर रहा है क्या? That's what we have to understand. तो हमारी एक फोर प्रॉन्ग स्ट्रेटजी हो सकती है। क्या हो सकती है ये उन्होंने थोड़ा सा बताने की कोशिश की थी। Let us try to understand this thing. पहला उन्होंने कहा कि शॉर्ट टर्म में जाओ, जो हमारे ट्रेडिशनल फिजिकल डोमेन्स थे ना उनको स्टेबलाइज कर लो, जो ऑलरेडी अभी हैं उनको स्टेबल कर लो, वो प्रॉपर तरीके से होने चाहिए। हमारी जो भी डेफिशिएंसीज चल रही है हमारी सर्विसेज में उनको सबको प्लग करो। सेकंड उन्होंने कहा था हमारा जो सी थ्री नेटवर्क है, सी थ्री मतलब क्या, कमांड कंट्रोल कम्युनिकेशन जो होता है, इसको और मजबूत करो, हार्डन करो, इसमें कोई साइबर थ्रेट नहीं आना चाहिए, क्योंकि जनरली कम इसमें आईसीटी का यूज़ होगा, इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी का। इंपॉर्टेंटली इनको लिंक करो आपस में, सबको सिंक कर लो, है ना, डेटा एक्सचेंज को इंश्योर करो। तीसरा उन्होंने लॉन्ग टर्म बताया, देखो पहला और दूसरा एक तरीके से शॉर्ट टर्म है, तीसरा उन्होंने कहा लॉन्ग टर्म में जाओ, एक पायलट प्रोजेक्ट को स्टार्ट करो, है ना, जिसमें हमें पता चलेगा कि हम लोग कैसे एमडीओ के एनवायरनमेंट पे काम कर सकते हैं। अभी राइट now तो ये थ्योरेटिकल डिस्कशंस में चल रहा है, एक लिटरेचर की तरह काम कर रहा है, बट इस पर हमको एग्जीक्यूशन करना ज़रूरी होगा। फाइनली जो फंडामेंटल्स होते हैं ना एमडीओ के, वो ठीक होने चाहिए, है ना। तो लोगों को एजुकेट करो, ट्रेनिंग करो। यूएस की एयरफोर्स के पास ना एक साल का लॉन्ग ट्रेनिंग कोर्स होता है सिर्फ इस तरह की क्रिटिकल थिंकिंग को डेवलप करने के लिए, प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स को डेवलप करने के लिए, बहुत स्पेशल कोर्स रखते हैं। तो हमको इन पे ये काम करना पड़ेगा, एमडीओ के फंडामेंटल्स को राइट सेट करना पड़ेगा। तो देखोगे आप लोग हमारी जो आर्म्ड फोर्सेस के टॉपिक्स होते हैं, हमारे इंटेलिजेंस वाले जो टॉपिक्स होते हैं, सिक्योरिटी के हमारे जो चैलेंजेस वाले टॉपिक्स होते हैं, वहाँ पर आप ये लिख सकते हो मल्टी डोमेन ऑपरेशंस के ऊपर इंडिया काम कर सकता है। UPSC will come up with a question in future, आज नहीं तो कल, दो साल पाँच साल बाद, कि इंडिया अपने बॉर्डर एरियाज़ का जो क्वेश्चन आता है जी एस थ्री के अंदर या फिर इंटरनेशनल रिलेशन में आपसे पूछेगा कि मल्टी डोमेन ऑपरेशंस में इंडिया की फॉरेन पॉलिसी कैसे ऑपरेट कर सकती है। अब आपको ये पता चल गया ना मल्टी डोमेन ऑपरेशंस का मतलब ही होता है कि आपस में काम करना, तो ट्रेनिंग प्रॉपर होनी चाहिए, लिंकेजिंग प्रॉपर होनी चाहिए, पुरानी वाली जो चीज़ें होती हैं उनको पहले स्टेबल करना बहुत ज़रूरी होता है।
फिर एक बड़ी ही प्यारी सी इन्होंने लाइन दी थी, ये आप लोगों को मैंने ग्रीन कलर में हाईलाइट कर दी ताकि जस्ट नोट डाउन दिस, कहीं कंक्लूजन में लिख सकते हो। This may not be an era of war as someone famously said recently, but homilies are for the politicians and not for the professionals. ये जो प्रोवर्बियल पाउडर है must not only stay dry but be upgraded in time. Ending कितनी खूबसूरती से की है। उन्होंने कहा था कि होमिलीज जनरली ये मतलब वही कह रहा चाहिए, देखो वॉर का टाइम तो नहीं चल रहा है, मैं मानता हूँ वॉर नहीं चल रहा है, बट हम ये नहीं कह सकते कि हम साधु की तरह बन के बैठ जाएंगे कि संसार सब मोह माया है। होमिलीज का मतलब ही क्या होता है, प्राइम मिनिस्टर, ये जो हमारे पॉलिटिकल लीडर्स वगैरह होते हैं ना, ये, अ, तो शांति का प्रस्ताव रख देंगे, हमें शांति पसंद है, हम वॉर नहीं करना चाहते। See it is okay, the war is not going on, nobody wants the war. Army को वॉर नहीं चाहिए, एयरफोर्स को वॉर नहीं चाहिए, किसी को वॉर नहीं चाहिए होता है। बट ये जो प्रोविल, ये जो प्रोवर्बियल पाउडर है ना, इसको ड्राई नहीं होने देना है, इसको अपग्रेड करते रहना है। We have to be always ready, proactive रहना है, तैयार रहना है। तो ये काम पॉलिटिशियंस का है कि जाओ समाज के अंदर, रैलीज के अंदर जाके बोलो कि हम तो शांति के दूत हैं, बट प्रोफेशनल्स का ऐसा काम नहीं होता। प्रोफेशनल्स को हमेशा टाइम के साथ अपग्रेड हो-, होते रहना पड़ता है। दिस इज़ जहाँ पर यही प्रॉब्लम आई थी कि जो ब्रिटिशर्स जो थे इन्होंने इंडिया पर राज करना उनके लिए पॉसिबल हो गया था, क्योंकि हम लोगों ने उस टाइम पे कुछ बीच में एक ऐसा एरा आ गया था, हम लोगों ने अपने आप को अपग्रेड नहीं किया था। खासकर हमारी फॉरेन पॉलिसी अपग्रेड नहीं हो पाई थी, तभी हमारे यहाँ पर इन्वेडर्स आ गए थे, हमारी डिफेंस पॉलिसी उस टाइम पर अपग्रेड नहीं हो पाई थी। हाँ देखो, उस टाइम पर कोई डेमोक्रेटिक नेशंस तो नहीं थे, राजा वगैरह थे, पर राजा वगैरह की भी नीतियाँ तो होती थी, उन लोगों ने किसके साथ अपना, अ, मतलब वो पार्टनरशिप करनी है, किसको नहीं करनी है। तो इन्वेजन्स हो गए थे, कन्क्वेर कर लिया गया था, फिर कुछ सालों तक राज किया, दो सौ तकरीबन वन नाइन्टी ईयर्स तक उन्होंने अच्छे से राज किया प्रॉपर तरीके से। तो वो चीज़ें ना हो, इसलिए अपने आप को समय के साथ अपग्रेड करते रहो और do not go for the war but be prepared for the war. ये लाइन भी कितनी सही है ना, do not go for the war but be prepared for the war. तो ये चीज़ें हैं जो आप इनसे सीख सकते हो एडिटोरियल्स से। एंड एक ही छोटा सा टॉपिक है, a new corona virus variant on the block. अब इसका नाम आप लोगों ने शायद नहीं सुना होगा। इंडिया का पहला केस देखने को मिला था X B B one B B point one point five का। बेसिकली ये ओमिक्रॉन का सब वेरिएंट है और ये हाईली ट्रांसमिसिबल भी है एंड जो हमारी पहले से इम्यूनिटी होती है उसको डिस्ट्रॉय कर सकता है, लेकिन इसके कारण कोई सीवियर डिजीज़ वगैरह नहीं होती। इसका जो पेरेंट स्ट्रेन है वो ऑलमोस्ट थर्टी फाइव कंट्रीज़ में पाया गया है। एंड, uh, जनरली क्या होता है ना, ये वाला जो ये एक रिकॉम्बिनेंट है। रिकॉम्बिनेंट का मतलब क्या होता है कि जो जीनोम्स होते हैं ना दो डिफरेंट स्ट्रेन्स के, वो अपने आप में स्प्लाइस कर जाते हैं, उसी को बोलते हैं रिकॉम्बिनेंट वेरिएंट। तो ऑलमोस्ट इंडिया में फोर्टीन परसेंट जो न्यू केसेस हैं वो कहीं ना कहीं एक्स बी बी से डिसेंड करते आ रहे हैं, और अभी जो हमारे पास आया है वो आया एक्स बी बी का, अ, डॉट वन पॉइंट फाइव वाला। तो इंडिया में यहाँ से फोर्टीन परसेंट केसेस आ रहे हैं, तो इसका एक वेरिएंट है, यहाँ से देखते हैं कितने परसेंट केसेस बनते हैं।
इंडिया पर क्या इंपैक्ट होने वाला है? Variants would have been of some concern अगर ट्रांसमिशन नहीं चल रहा होता। अभी ट्रांसमिशन चल रहा है, डेवलपमेंट्स हो रही हैं, हर्ड इम्यूनिटी डेवलप होती जा रही है, बहुत सारी डेवलप हो चुकी है। Booster doses are on the way. जनवरी के, अभी जनवरी चल रहा है तो जनवरी के मंथ के लास्ट वीक में हम लोगों को बूस्टर डोज मिलने स्टार्ट हो जाएंगे। हम लोगों ने टॉपिक भी कवर किया था बूस्टर डोज का। तो डॉक्टर लाहरिया जी हैं, वो कहते हैं कि रिसर्च चलता रहना चाहिए नई वैक्सीन्स के ऊपर भी, और क्योंकि बाय द टाइम वैक्सीन तैयार होती है तो वेरिएंट जो होता है वीक पड़ जाता है, ख़त्म हो जाता है, एक नया वेरिएंट आ जाता है। So just remember this thing कि ये X B B point one point five क्या है, ये ओमिक्रॉन का नया सब वेरिएंट है। थोड़ा सा एक आइडिया रखना था क्योंकि कोविड का टाइम चल रहा है, you need to be careful. और 2020 में 21 में बहुत स्टूडेंट्स को कोविड के कारण एग्जाम में काफ़ी नुकसान झेलना पड़ा था, इसलिए हीरोपंती मत करना कि हमारे को तो दो साल तक कुछ हुआ नहीं तो अब तो क्या ही हो जाएगा हमको। वो जब होता है तो कुछ भी हो सकता है। तो अपनी पढ़ाई में बहुत जान लगा रहे हो, बच के रहना आप सब लोग। टॉपिक है हमारे पास एक एडिटोरियल का, ओवर द बॉर्डर लाइन। तो रिसेंटली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कहा था कि वो जो बॉर्डर विलेजेस हैं उनको डेवलप करने के लिए थोड़ा सा फोकस करना चाहते हैं। अभी जो टॉपिक है आपका ये जी एस थ्री में आता है, है ना, सिक्योरिटी चैलेंजेस वाला जो हमारा सेक्शन होता है ना, वहाँ पर हम लोग बात करते हैं बॉर्डर एरियाज़ के बारे में। तो बहुत ईजी यहाँ पर बहुत सिंपल सिंपल क्वेश्चंस आते हैं, कुछ आपको इनिशिएटिव्स के नाम याद होना चाहिए, कुछ चैलेंजेस के बारे में पता होना चाहिए, बस ये टॉपिक सबसे ईजी होता है। तो रिसेंटली हुआ क्या कि हमारे जो होम मिनिस्टर हैं अमित शाह जी, उन्होंने कहा था कि जो बॉर्डर एरियाज़ है ना वो उनको परमानेंटली सिक्योर करने की ज़रूरत है, क्योंकि और वो तब हो सकता है जब वहाँ पर पेट्रियाटिक सिटीजन्स हों जिनको देश की थोड़ी सी फिक्र हो। उन्होंने कहा था कि बी एस एफ को कि आप लोग ये वाइब्रेंट विलेज का जो प्रोग्राम है ना, जो कि 2022 के बजट में अनाउंस किया गया था, आप इसका यूज़ करना स्टार्ट करो एंड ये जो बॉर्डर विलेजेस होते हैं ना, इनमें डेवलपमेंट और कम्युनिकेशन डेवलप करो। इसके अलावा इससे पहले भी हमारे जो प्रधानमंत्री जी उन्होंने भी इसके बारे में बात की थी कि जो भी हमारे बॉर्डर विलेजेस हैं ना, उनको अगर हमें डेवलप करना होगा तो हमें होलिस्टिक अप्रोच लेके चलना पड़ेगा। होलिस्टिक, कॉम्प्रीहेंसिव और इंटीग्रल, इंटीग्रिटी, ये कुछ बहुत ही ज़्यादा कॉमन तरीके से यूज़ होने वाले कीवर्ड्स हैं आप लोगों के एग्जाम में। तो उसके अलावा मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने, जो कि पार्लियामेंट में पहले भी बोला था, कुछ प्लान्स बनाए जा रहे हैं कि जो भी एग्जिस्टिंग स्कीम्स हैं ना उन सबको कन्वर्ज करके नई स्कीम बनाई जाए। तो जो एग्जिस्टिंग बॉर्डर एरिया का प्लान है, बॉर्डर डेवलपमेंट प्लान जो था, उसमें उनके बॉर्डर रीजन्स को कवर किया जाता है। एंड अभी राइट नाउ ये क्लियर नहीं किया गया कि जो ये वी वी पी है ना, वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम जो है, ये बाकी से डिफरेंट कैसे होने वाला है। तो इस पर काम चल रहा है अभी राइट नाउ। पार्लियामेंट की स्टैंडिंग कमेटी ने कहा था कि हमें डायनामिक चैलेंजेस को देखना पड़ेगा सेंसिटिव अप्रोच के साथ। डायनामिक चैलेंजेस मतलब होता है, डायनामिक जो वर्ड होता है इसका मतलब होता है बदलते रहना। एक होता है स्टैटिक, जैसे Current Affairs आपके डायनामिक होते हैं, डेवलपिंग न्यूज़ होती है, चेंज होती रहती है, बट आपका एक कॉन्टेंट है स्टैटिक, जैसे कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल्स हैं वो स्टैटिक है, उनका ऐसा नहीं बदलते नहीं है, लेकिन उनके चांसेस कितने बदलने के, हर दिन आपके पास कोई ना कोई नई न्यूज़ आती रहती है। तो एक बी आई एम है, अभी बी I am क्या है इसको थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं। बी I am की जो स्कीम है ना, इसमें इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया जाता है, बॉर्डर फेंस का, बॉर्डर ब्लड मतलब फ्लड लाइट्स का, टेक्नोलॉजिकल सॉल्यूशन भी दिए जाते हैं बॉर्डर आउटपोस्ट के ऊपर। कौन से कौन से बॉर्डर पर? पाकिस्तान, बांग्लादेश, चाइना, नेपाल, भूटान और म्यांमार। अच्छा, ये जो था ना हमारा बी एस एफ का जो वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम की बात की जा रही है, जो बजट 2022-23 में आया था, इसको लेकर के ना अभी गवर्नमेंट ये इस बात को लेकर भी क्लियर नहीं है कि ये सिर्फ चाइना के बॉर्डर पर रहने वाला है या फिर ये हमको बाकी सारी कंट्रीज़ के साथ जो बॉर्डर्स हैं हमारे उन पर भी हमें इंप्लीमेंट करना पड़ेगा। तो this is also one of the issue जिसको हमें एड्रेस करने की ज़रूरत है। देन हमारा बॉर्डर का इंफ्रास्ट्रक्चर और बेहतर किया जाएगा। इंडिया का बॉर्डर पाकिस्तान के साथ इतना है, है ना, एंड बांग्लादेश के साथ हमारा सबसे बड़ा बॉर्डर कवर करते हैं हम लोग ऑलमोस्ट 3488 किलोमीटर का, उसके बाद फिर पाकिस्तान के साथ। देन दूसरा जो वाइब्रेंट विलेज वाला था तो हम लोगों ने अभी देख लिया राइट नाउ, इसमें भी बेसिकली कनेक्टिविटी प्रोवाइड करना जैसे, और डायरेक्ट टू डी टी एच का फैसिलिटी दी, दी जाएगी, दूरदर्शन वगैरह बाकी एजुकेशन चैनल्स दिए जाएंगे ताकि वहाँ के जो बच्चे वगैरह होते हैं उनको एजुकेशन प्रॉपरली दी जा सके। एंड चाइना के कुछ मॉडल विलेजेस हैं L S C line of actual control के पास, उनको काउंटर करने के लिए हम लोगों ने ये किया था। बॉर्डर एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम जो है ये भी स्टार्ट किया गया था, ये सेवन्थ फाइव ईयर प्लान के साथ आया था 1985 से 90 में। यहाँ पर बॉर्डर एरियाज़ में बैलेंस डेवलपमेंट इम्प्लीमेंट करने के लिए जो यहाँ पर लोग रहते हैं रिमोट और इनएक्सेसिबल एरियाज़ में, उनको कैसे हम लोग बेस्ट एसेंशियल इंफ्रास्ट्रक्चर की फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करा सकते हैं। Then C I B M S भी है, स्मार्ट फेंसिंग इन इंडिया का, ये पायलट प्रोजेक्ट थे इंडो पाकिस्तान बॉर्डर के लिए, इंडो बांग्लादेश बॉर्डर के लिए। And C I B M S यानी कि comprehensive integrated border management system को कंप्लीट भी किया गया था। बी आर ओ के बारे में पता होना चाहिए, it's very important organisation India की साइड से, इंडिया के अलावा बाहर भी काम करती है ये। 1960 में इसकी शुरुआत हुई थी। बेसिकली ये ना बॉर्डर एरिया जो हमारे ना, जैसे जितने भी आप देखोगे सारे के सारे, अ, बॉर्डर एरिया वाले स्टेट्स हैं, तो इन सब में जो इंफ्रास्ट्रक्चर होता है, खास करके रोड्स वगैरह बनाने का काम होता है ना, टनल्स, एयरपोर्ट्स, बिल्डिंग, ये सब बी आर ओ करती है, ये ऑर्गेनाइजेशन करती है, और ये बहुत ही बेहतरीन ऑर्गेनाइजेशन है। तो इन्होंने अब तक ऑलमोस्ट 53,600 किलोमीटर के आसपास की, अ, लाइफ लाइन्स वगैरह क्रिएट की हैं इन सब स्टेट्स में। तो ये था छोटा सा एक टॉपिक। अब स्टार्ट करते हैं हमारा एथिक्स का जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का एनालिसिस चल रहा है। अभी हम लोग 2013 के क्वेश्चंस कवर कर रहे हैं। अभी तक सेकेंड जनवरी को, थर्ड जनवरी को हम लोगों ने सेकेंड जनवरी को फर्स्ट क्वेश्चन किया था, थर्ड जनवरी को सेकंड क्वेश्चन किया था। आज फोर्थ जनवरी तो हम लोग थर्ड क्वेश्चन को कवर करेंगे। अब एक चीज़ जो मैं करने वाला हूँ वो है कि अब ये पीडीएफ जो आपको मिलती है ना, इसमें इसके आंसर का ये पूरा सॉल्यूशन आपको नहीं मिलेगा, ये वीडियो में ही रहेगा। तो मुझे कल किसी ने टेलीग्राम पर पर्सनली कॉन्टैक्ट करके बड़ी सही चीज़ एक्सप्लेन की, तो आप में से कोई था, अ, तो उन्होंने मुझे कहा कि एक अगर तुम, उसने खुद ही अपना सिचुएशन बताई और मैंने सोच, सोच कर देखी, हाँ उसने सही कहा था। तो उसने मुझे बताया कि सर अगर जब आप मैं पीडीएफ पोस्ट कर देते हो ना, तो बोलता है कि मेरे मन में होता है कि ठीक है ना पीडीएफ में हो गया ना आंसर राइटिंग का, तो बस ठीक है रखी रहेगी पीडीएफ, सेव करता रहता हूँ मैं अपने सेव्ड मैसेजेस में, और क्या कहते हैं बस फिर मैं फ्यूचर में उसको भूल जाता हूँ। तो मैंने ऑब्जर्व किया कि हाँ यार बात तो सही है। उसने कहा कि आप एक काम क्यों नहीं करते, आप पीडीएफ दो मत, इसी बहाने मैं वीडियो को बार बार देख करके उसको नोट कर ही लूँगा, क्योंकि वीडियो पे लौट के आने में बड़ा आलस आएगा, तो एक पुश मिल जाएगा मुझे। मुझे लगा बहुत कमाल की बात कह रहे हो। तो अब ये आपको पीडीएफ <laughs> नहीं मिलेगी, वीडियो में आपके सामने रहेगा सारा कंटेंट। ये फर्स्ट क्वेश्चन है, ये एक्सप्लेन कर दिया था। ये मैंने सेकंड क्वेश्चन आपको एक्सप्लेन कर दिया था, सेकंड क्वेश्चन का ए पार्ट, सेकंड क्वेश्चन का बी पार्ट, और अब हम लोग करेंगे थर्ड क्वेश्चन आज। तो ये आपके सामने यहीं पर रहेगा वीडियो में। मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूँगा कि आप इसको यहीं से रिकॉर्ड अपना नोट डाउन करना स्टार्ट कर दो। प्रैक्टिस आपको सारा कंटेंट यहीं से मिलेगा, पीडीएफ आपको अवेलेबल नहीं की जाएगी। वीडियो में आराम से देखो, आराम से नोट डाउन करो। स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री हमारे पास, some people feel that values keep changing with time and situation. तो मुझे ये तो समझ में आ गया क्वेश्चन जो है वैल्यूज़ के ऊपर है। अगर हम लोग देखते हैं, हमारा जो पहला क्वेश्चन था ना इसमें 2013 में, पहले क्वेश्चन में उसने वैल्यूज़ को लेकर के बात की थी, ऑलराइट, और वैल्यूज़ को हम लोगों ने मिल्टन रॉकीज की एक डेफिनेशन भी देखी थी, ठीक है। अब आज वाले क्वेश्चन में देखते हैं क्या चल रहा है। वो कह रहा है some people feel that values keep changing with time and situation while others strongly believe that there are certain universal and eternal human values. यानी कि जो मूल्य वैल्यू जो होता है ना आपका, वो समय के साथ बदल जाता है, परिस्थिति और समय के साथ बदल जाता है। और कुछ लोग ऐसा मानते हैं कि नहीं भाई, कुछ चीज़ें ना बहुत परमानेंट होती हैं, इटरनल होती हैं, वो बदलती नहीं है। अब एग्जामिनर ने मुझसे पूछा है give your perception in this regard with due justification. कल मैंने आप लोगों को बताया था इलस्ट्रेशन जो वर्ड होता है, जस्टिफिकेशन जब होता है, उसका मतलब ही है कि वो बोल रहा है कि भाई मुझे एग्जाम्पल दे, बिना एग्जाम्पल के मत बताना। और उसने बोल दिया कि गिव योर परसेप्शन, अपना परसेप्शन बताना है। दस नंबर का यानी कि मुझे दो पेज मिलेंगे, ठीक है। और कितना है, मतलब दस नंबर का है, दो पेज है, तो ये मेरे पास सिक्स मिनट्स के आसपास है। जनरली सेवन मिनट्स होते हैं, सेवन मिनट्स बहुत आइडियल टाइम है। आप एम करो सिक्स का, क्योंकि जब एग्जाम में नया क्वेश्चन होगा और बिल्कुल ही प्रेशर होता तो वो होता तो एक्चुअल में सात से आठ में ही है वो कवर, बट अभी अब प्रैक्टिस के लिए आप अपना सिक्स का टारगेट रखा करो। तो ये रहा क्वेश्चन। अब देखो हम लोगों ने जो फर्स्ट क्वेश्चन था, एक ही दो हज़ार तेरह के पेपर में आप देख रहे हो, फर्स्ट क्वेश्चन भी और थर्ड क्वेश्चन दोनों में वैल्यू के ऊपर बात पूछ ली गई है। तो मैं दोनों में सेम डेफिनेशन नहीं लिखूंगा, आई अवॉइड दैट, क्योंकि मैं एग्जामिनर को बताना चाहता हूँ मुझे पता है आपकी डिमांड क्या है। तो मैंने बोला कि value comes from the Latin word valere, V A L E R E, इसका मतलब होता है to be worth. In the words of Dewey, अभी थोड़ा सा मेरी हैंड राइटिंग को माफ़ करो भाई, D E W E Y है ये, एक थिंकर है, उन्होंने कहा था कि जो value means primarily to prize, to esteem, to appraise and to esteem. अच्छा ये मैंने रिपीट कर दिया क्या, बस एंड टू अप्राइज तक ही है। देखो गलतियाँ ऐसे हो जाती हैं, अभी आपको समझना पड़ेगा, क्योंकि मैंने जब इसको लिखा था आप लोगों के लिए तो इसके बाद मैंने इसको चेक नहीं किया, मैंने बस लिखा, मैंने फोटो क्लिक की, अपलोड कर दिया। यही बहुत इंपॉर्टेंट है, देख लो। अगर आप लोग छः मिनट में लिखते हो ना और आपकी प्रैक्टिस हो जाती है तो आपके मतलब दस क्वेश्चन होते हैं छः मिनट वाले, वही तो कायदे से आपको सत्तर मिनट में करने चाहिए थे, बट आपने वो साठ मिनट में अगर कवर कर लिए तो ये बहुत मुश्किल है, तो आपके पास दस मिनट बच जाते हैं और दस मिनट में आप लौट कर एक बार रीड कर सकते हो ऐसे ही, जैसे मैंने रिपीटेशन कर दिया ना यहाँ पर। It's very important to identify these things. और जो लोग इसको फॉलो कर रहे हैं उनको समझ में आएगा अभी ये बात। फिर अब मेरे को ध्यान रहे क्वेश्चन में क्या स्टेटमेंट थी, some people feel that values keep changing with time and situation. मैं उसी कीवर्ड को यूज़ करूँ क्योंकि एग्जामिनर के दिमाग में वही कीवर्ड घूम रहा है, value keep changing with time and situation. और मैं इसको ब्लॉक में डालूंगा, बॉक्स में, और मैं इसको कैपिटल रखूँगा क्योंकि यहाँ पर एक सब हेडिंग बन गया ये। यही बहुत छोटी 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 चीज़ें ही होती हैं जो आपके आंसर को स्ट्रेंथ दे देती हैं। फिर अब मैं इसको एक्सप्लेन करूँगा कि जब हमारी वैल्यूज़ कैसे कैसे बदल जाती है समय के साथ। तो values within the society change as society evolve. जब हमारा समाज इवॉल्व हो जाता है तो उस हमारी वैल्यूज चेंज हो जाती है। जैसे कि love marriages are accepted more nowadays, पहले नहीं होती थी इतनी ज़्यादा एक्सेप्ट, अब ज़्यादा एक्सेप्ट हो जाती हैं। Second, values are conditioned by the cultural tenets, as the culture evolves value evolves. जैसे हमारा आईपीसी का सेक्शन 377 था ना, वो ओवर द ईयर्स चेंज हो गया है क्योंकि हमारा कल्चर इवॉल्व हो गया है, हम लोगों ने होमोसेक्सुअलिटी वगैरह को, इन सब चीज़ों को थोड़ा सा एक्सेप्ट कर लिया है। Then if the values were to be constant, अगर वैल्यूज़ कॉन्स्टेंट होती है यानी कि बदलती नहीं, then all the societies in the people within a society would have had some same values, सबके पास सेम वैल्यूज होती, लेकिन ऐसा नहीं है। एग्जाम्पल के लिए कुछ ट्राइब्स हैं नॉर्थ ईस्ट के अंदर, उनका ट्रेडिशन होता है जहाँ पर जो man staying at the women's house after marriage, जैसे जनरली जो पूरे समाज के अंदर पूरी दुनिया में एक ट्रेडिशन है ना कि शादी के बाद जो होती है लड़की लड़के के घर चली जाती है उसके साथ रहने के लिए, बट कुछ ट्राइबल कम्युनिटीज़ के अंदर ऐसा होता है कि after marriage the girl doesn't go to the men's house, बल्कि जो आदमी होता है, जो पुरुष होता है, वो महिला के घर आके उनके साथ रहता है। तो ये कुछ अलग चीज़ें भी होती है। तो उन्होंने यही कहा कि सब पूरे समाज के अंदर सेम वैल्यूज़ नहीं होती हैं, कॉन्स्टेंट नहीं होती है। देन अब मैंने एक पार्ट उसको एक्सप्लेन कर दिया, फिर उसने कहा कि others strongly believe that there are certain universal and eternal human values. थोड़ा आगे चलते हैं। अब मैंने बीच में एक थोड़ा सा फ्लो चार्ट बना दिया क्योंकि मुझे समझ में आ गया था लिखते हुए कि यार इतना स्पेस तो है, मतलब स्पेस ज़्यादा है, मेरे पास कंटेंट कम है, तो let's make this thing society one, society two, दोनों में कल्चर है, दोनों में एक्सपीरियंस है, दोनों में रिलीजन, दोनों में इवोल्यूशन, दोनों में गवर्नमेंट, बट डिफरेंसेस है इन दोनों फैक्टर में। यानी कि सोसाइटी वन का अगर कल्चर अलग है और सोसाइटी टू का भी कल्चर अलग है, अगर ऐसा है तो दोनों की वैल्यूज़ डिफरेंट हो जाएंगी, बट अगर दोनों का रिलीजन, एक्सपीरियंस ये सब सेम सेम होंगे तो सिमिलर वैल्यूज़ हो जाएंगी। अभी देखो कितनी आसान सी बात थी, बट जब इतने चार्ट वगैरह बना करके एक्सप्लेन किया थोड़ा अट्रैक्टिव भी लगता है और स्पेस पूरा ऑक्यूपाई हो जाता है। फिर उसने कहा था values are universal and eternal as, अब यहाँ पर जो इमैनुअल कांट है, ये आप लोगों को पढ़ना है एथिक्स में, जिसने नहीं पढ़ा होगा ये मत सोचना ये कांट के कैटेगोरिकल इंपेरेटिव्स क्या होते हैं। तो उसमें एक सेल्फ एविडेंट प्रिंसिपल है कांट के कैटेगोरिकल इंपेरेटिव का, वो कहता है कि वैल्यूज़ जो यूनिवर्सल होती हैं।
अब ये मत सोचना है कहाँ से आ गया कांट, ये आपकी बुक में गिवन होता है, जहाँ पे आप एथिक्स पढ़ोगे सब एथिक्स की बुक में गिवन होता है। तो उन्होंने कहा था जैसे चीटिंग हो गया, स्टीलिंग हो गया, मर्डर हो गया, ये सारी की सारी प्रोहिबिट की जाती हैं ये वैल्यूज़, क्योंकि नेगेटिव वैल्यूज़ होती हैं। तो अक्रॉस टाइम एंड सोसाइटीज़ ये वैल्यूज़ प्रोहिबिट की जाती हैं। अब देखो हम लोगों ने यहाँ पर बता दिया कि वैल्यूज़ चेंज होती रहती हैं, यहाँ हमने ये भी बता दिया कि वैल्यूज़ चेंज नहीं होती। तो ये एक बहुत क्लासिक केस बन जाता है एब्सोल्यूट और रिलेटिव वैल्यूज़ का। एब्सोल्यूट का मतलब क्या, जो फिक्स है, जो कांस्टेंट है, जो यूनिवर्सल है। रिलेटिव का मतलब क्या, जो बदलता रहता है, है ना। तो बस यही एक्सप्लेन करना था। उसने क्या पूछा था, उसने कहा था अपना परसेप्शन दो और जस्टिफिकेशन भी दो। मैंने परसेप्शन भी दे दिया कि हाँ भाई ये भी बात सही है और ये वाली बात भी सही है आपकी, और मैंने एग्जाम्पल भी दे दिया आपको, कांट का भी बता दिया, और इस एग्जाम इस वक्त मैंने तीन एग्जाम्पल दे दी, बल्कि कैसे कैसे बदलती रहती है। That's it, छोटी सी बात है। ऐसी प्रैक्टिस करना होगा आप लोगों को, और लगे रहिए, ऑल द वेरी बेस्ट। अच्छा, मैं ये तो बताना भूल गया कि नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा। कल का हमारा जो क्वेश्चन है वो ये है, what is emotional intelligence and how can it be developed in people, how does it help an individual in taking ethical decisions. दस नंबर का है, डेढ़ सौ वर्ड्स का, यानी कि दो पेज मिलेंगे। और क्वेश्चन के यहाँ पर कितने पार्ट हैं, तीन पार्ट हैं। पहला तो उसने पूछ लिया कि इमोशनल इंटेलिजेंस क्या होता है, फिर वो पूछता है how can it be developed, तो फिर पूछता है how does it help the individual to take ethical decisions. दो हज़ार तेरह में शुरुआत हुई थी एथिक्स के पेपर की और तब से ही आया था, ईजी भी है और कल कवर करते हैं इसको।